हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? My self Ranveer Jakhar, team chemistry. बेटा जी अपन पेपर Solution की बात कर रहे हैं 2013 से 2020 तक के। यूनिट 5 है जिसमें अपने रखा गया है halogen derivative, Grignard reagent, alcohol, phenol, ether and carbonyl compound and acid acid derivative की बातें करेंगे। ठीक है, तो चलो बेटा जी स्टार्ट करते हैं कहानी। कहानी में फर्स्ट सवाल देखिएगा, 2013 JEE Advanced में आया हुआ सवाल है। देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, के आई इन एसीटोन दे दिया दोस्तों। इसका मतलब किसकी ओर इशारा कर रहा है ये? एस एन टू रिएक्शन, यानी कि Finkelstein reaction. Finkelstein reaction N A I acetone होता है, के आई एसीटोन दे दिया, वो एक ही बात है दोस्तों। ठीक है, चलो देखिएगा अब एस एन टू रिएक्शन की अगर अपन बात करें दोस्तों तो क्या करता है, माइनस वाले इंक्रीज करते हैं और प्लस वाले क्या करते हैं, डिक्रीज। क्यों? क्योंकि इसकी जो ट्रांजिशन स्टेट बनती है एस पी टू हाइब्रिड होती है। इसमें क्या होगा दोस्तों कि जो ट्रांजिशन स्टेट मिलती है अपने क्या आता है कि कार्बन अपने को दे रखा है और ये क्या दे रखा है, लिविंग ग्रुप। क्या दे रखा है, लिविंग ग्रुप जाएगा और यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल आएगा। इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव, इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव चार्ज, यानी कि ये इसके पास आ रहा है और ये इससे दूर जा रहा है। यहाँ पे अगर कोई इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप लगा हुआ है, माइनस वाला लगा हुआ है, तो वो क्या करेगा दोस्तों, कार्बन पे पार्शियली पॉजिटिव चार्ज को इंक्रीज करेगा। इंक्रीज करेगा तो न्यूक्लियोफाइल इजी वे में इसके ऊपर अटैक कर देगा, तो एस एन टू का रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, इंक्रीज। ठीक है, तो इसी के बेस पर है दोस्तों ये C S three C L दे रखा है, स्टेरिक क्राउडिंग इंक्रीज हो जाएगी तो एस एन टू डिक्रीज हो जाएगी, तो ये बात सही है। देखिए माइनस वाला सबसे ज्यादा किसके ऊपर है, इसके ऊपर स्टेरिक क्राउडिंग है, ये वन डिग्री है और ये भी वन डिग्री है, लेकिन माइनस वाला दे दिया और माइनस वाला क्या करेगा दोस्तों, इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज को इंक्रीज करेगा, तो एस एन टू का रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा किसमें देखी गई है, एस में देखी गई है। ठीक है, ये C S three C L से यानी कि मिथाइल क्लोराइड से अप्रोक्सीमेट दस हजार गुना ज्यादा रेट ऑफ रिएक्शन रखता है, तो सबसे ज्यादा किसकी होगी दोस्तों, एस की। उसके बाद में इसके ऊपर क्राउडिंग कम है, इसके ऊपर क्राउडिंग ज्यादा है, तो कौन आएगा दोस्तों, पी। उसके बाद में कौन आएगा दोस्तों, आर। ये टू डिग्री है तो टू डिग्री का रेट ऑफ रिएक्शन क्या रहेगा दोस्तों, कम रहेगा। इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों, क्यू। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, देख लो, एस पी आर क्यू। कौन सा आंसर हो गया दोस्तों, सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। क्या दे रखा है अपने को, बेहद ही प्यारा सा सवाल है, 2013 में आया हुआ सवाल है ये भी। देखिएगा दोस्तों क्या कह रहा है, एक्वस बी आर टू दे दिया, यानी कि B R two plus water. B R two water क्या देता है दोस्तों, PHENOL इसके साथ में ट्राई ब्रोमो प्रोडक्ट बनाता है, और ट्राई ब्रोमो प्रोडक्ट यानी कि ये PHENOL का टेस्ट भी होता है, एनिलीन का टेस्ट भी होता है, ये व्हाइट पीपीटी शो करता है दोस्तों। ठीक है, यानी कि PHENOL की अगर अपन रिएक्शन किसके साथ करवा दें, ब्रोमीन वाटर के साथ करवा दें, किसके साथ दोस्तों, B R two plus H two O के साथ करवाएंगे तो ट्राई ब्रोमो प्रोडक्ट मिलता है। ठीक है, अब यहाँ पे B R, B R two फोर सिक्स ट्राइब्रोमो phenol का फॉर्मेशन हो जाता है, जो कौन से कलर का होता है, व्हाइट पीपीटी बनाता है, ठीक है। अब यहाँ पे SO3H दे रखा है और एक्वस Solution दे दिया। एक्वस Solution में दोस्तों SO3 is good leaving group होता है, इप्सो रिएक्शन कहलाती है ये। कौन सी रिएक्शन कहलाती है, इप्सो ग्रुप। यहाँ पे SO3H है तो SO3 is good leaving group. यहाँ पे COOH होता तो भी यहाँ पे क्या हो जाता दोस्तों, CO2 is good leaving group. तो यहाँ पे तीनों जगह पर क्या आ जाएगा दोस्तों, Br आ जाएगा। यहाँ पे SO3H दे दिया, चाहे COOH दे दिया दोस्तों, कौन सी रिएक्शन होगी, इप्सो ग्रुप रिएक्शन होगी, ठीक है। इप्सो ग्रुप किसको बोलते हैं कि मेन फंक्शन ग्रुप जिस कार्बन से अटैच होता है वो कौन सा होता है ग्रुप, वो कार्बन इप्सो कार्बन है। ये कौन सा है, इप्सो कार्बन, और इससे ये जो ग्रुप मेन फंक्शन ग्रुप है ये कौन सा ग्रुप होगा, इप्सो ग्रुप, ठीक है। ये अब पेरा पे यानी कि जूनियर हो गया ना, ठीक है। तो यहाँ पे मेन फंक्शन ग्रुप जिस कार्बन से अटैच होता है वो इप्सो कार्बन होता है, और वो मेन फंक्शन ग्रुप क्या कहलाता है, इप्सो, ठीक है। कौन सा कहलाता है, इप्सो। बाकी ऑर्थो मेटा पैरा पोजीशन होती है। तो SO3 is good leaving group, तो ट्राइब्रोमो प्रोडक्ट बनाएगा दोस्तों। देख लो ट्राइब्रोमो प्रोडक्ट किसमें दे रखा है, ट्राइब्रोमो तो इसमें दे रखा है, लेकिन SO3H छोड़ रखा है, इसका मतलब ये तो एक्वस Solution में आपको पता है SO3 डीसल्फोनेशन हो जाएगा। तो कौन सा प्रोडक्ट आएगा दोस्तों, Q। मेजर प्रोडक्ट कौन सा बन जाएगा अपने पास, Q बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो नेक्स्ट सवाल अपने को कौन सा दे रखा है दोस्तों, थर्ड नंबर सवाल, बेहद ही प्यारा सा सवाल दे रखा है। एसीटोन के साथ रिएक्शन करवानी है दोस्तों। यहाँ पे Br2 और NaOH दे दिया। अब Br2 NaOH दे दिया, इसका मतलब ये क्या रिएक्शन शो करेगी दोस्तों, हैलोफॉर्म रिएक्शन, ठीक है। हैलोफॉर्म रिएक्शन के लिए कंडीशन यही होती है कि कौन सा ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए दोस्तों। अगर अपन हैलोफॉर्म की बात करें तो CH3CO group, carbonyl compound have CH3CO group present है, ठीक है। And alcohol having CH3CHOH group present है, यानी कि वन डिग्री या फिर टू डिग्री ALCOHOL प्रेजेंट है। तो ये हैलोफॉर्म के साथ में क्या देंगे दोस्तों, X2 प्लस बेस दे रखा है, ये X2 है, ठीक है। तो क्या शो करेंगे दोस्तों, हैलोफॉर्म का फॉर्मेशन करेंगे। किसका फॉर्मेशन करेंगे, हैलोफॉर्म रिएक्शन देंगे। तो जिसके पास CH3CO group हो या फिर CH3CHOH group हो, यानी कि वन डिग्री या फिर टू डिग्री ALCOHOL ग्रुप प्रेजेंट है, तो वो कौन सा रिएक्शन देगा, हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा। तो चलो पीछे बात कर लेते हैं इस सवाल की। देखो इसके पास है ना CH3CO ग्रुप, तो ये इसके साथ इसकी रिएक्शन होगी तो दोस्तों क्या बन जाएगा, CHBr3। एक तो ब्रोमोफॉर्म Br दे रखा है तो ब्रोमोफॉर्म मिलेगा, और साथ में क्या मिल जाएगा दोस्तों, CH3COO नेगेटिव और Na पॉजिटिव, ये बन जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब दूसरा रिएक्शन क्या दे रखा है दोस्तों, ये दे रखा है कि एसीटोन की रिएक्शन Br2 और एसिडिक मीडियम दे दे। अब Br2 और एसिडिक, एसिडिक मीडियम दे दिया, यहाँ पे बेसिक मीडियम दिया था, एसिडिक मीडियम दिया तो ओनली ऑन क्या होगा दोस्तों, अल्फा पे Br आ जाएगा, ओनली ऑन मोनोब्रोमिनेशन होगा। मोनोब्रोमिनेशन वो भी अल्फा हाइड्रोजन को रिमूव करके क्या आ जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा अपने को डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, Br।
एसिडिक मीडियम में ओनली ऑन मोनोब्रोमिनेशन होगा, ठीक है, और बेसिक मीडियम में Br2 के साथ में ब्रोमोफॉर्म रिएक्शन शो होगी। तो देख लो दोस्तों क्या दे रखा है अपने को, पढ़िएगा। ये अपने P दे रखा है और P का मतलब क्या हो गया दोस्तों, P तो आपको सेकंड रिएक्शन में मिलेगा, यस नो। फिर दूसरा देखिए Q, Q नहीं मिलेगा दोस्तों। फिर R, R भी नहीं मिलेगा, S नहीं मिलेगा दोस्तों, ये मिलेगा आपको T और U। ये देख लो दोस्तों आपका ये है T और ये है आपका U। इसका मतलब रिएक्शन फर्स्ट में आपको क्या मिलेगा, T और U मिलेगा, और रिएक्शन सेकंड में आपको P मिलेगा। देख लो दोस्तों, आइडेंटिफाई कर लो, रिएक्शन फर्स्ट में P एंड रिएक्शन सेकंड में आधा अधूरा दे रखा है दोस्तों। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, U और एसीटोन दे दिया, एसीटोन है और एसीटोन ही वापस बन रहा है, गलत हो गई दोस्तों कहानी। फिर ये देखिए दोस्तों क्या दे रखा है, रिएक्शन फर्स्ट में T एंड U दे रखा है, T एंड U, यस बन रहा है। फिर रिएक्शन सेकंड में अगर अपन बात करें तो P, यस सही बात है, इसका मतलब आंसर अपना कौन सा हो जाएगा, C। D में देख लो दोस्तों क्या दे रखा है, R and acetone, R and acetone, देखो ये बना रखा है, ठीक है, इसका मतलब ये कैसे बना दोस्तों, नहीं बन सकता। फिर क्या दे रखा है, S और एसीटोन, इसका मतलब गलत हो गया। कौन सा आंसर हुआ दोस्तों, ओनली ऑन सी आंसर आएगा, ठीक। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, सवाल नंबर फोर ये पूछा गया है अपने से दोस्तों, रिएक्शन करवाने की बात हो रही है। ये कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, राइमर-टीमान रिएक्शन। राइमर-टीमान रिएक्शन आपको पता है दोस्तों, मेजर प्रोडक्ट कौन सा बनाती है, ऑर्थो। ऑर्थो क्यों बनाती है वो भी अपन बात कर लेते हैं। देखिएगा कहानी क्या बयां करती है। ये अपने दे रखा है क्या भला, PHENOL दे रखा है दोस्तों। PHENOL किसके साथ है, बेसिक मीडियम में रिएक्शन करवाते हैं तो एसिड ने बेस को देखा, बेस ने एसिड को देखा, आंखों ही आंखों में इशारा हुआ, इसका मतलब रिएक्शन हुई। स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग रिएक्शन होती है दोस्तों। एसिड और बेस रिएक्शन क्या होती है, फर्स्टली रिएक्शन होती है, ठीक है। तो यहाँ पे एसिडिक है और ये बेस है, एसिड बेस रिएक्शन हुई तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, अपने को ये मिला, ये फिनोक्साइड का फॉर्मेशन हो गया दोस्तों। अब आपको पता है इसका प्लस एम भी होता है और प्लस एम के साथ साथ क्या होता है दोस्तों, प्लस आई भी होता है। वो नेगेटिव का कौन सा इफेक्ट होता है, प्लस एम, और प्लस एम के साथ साथ क्या होता है, प्लस आई इफेक्ट भी होता है। अब अपने को पता है प्लस एम डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता, ठीक है, प्लस एम डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता, बट I जो है, प्लस आई हो चाहे माइनस आई हो, वो डिपेंड ऑन डिस्टेंस, डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। डिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगी तो इंडक्टिव इफेक्ट डिक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, इसकी ortho position, meta position, para position, इधर से इधर जाएंगे तो क्या होगा, डिस्टेंस इंक्रीज होगी, डिस्टेंस इंक्रीज होगी तो इंडक्टिव इफेक्ट डिक्रीज हो जाएगा, यस नो। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, अगर अपन मैं बात करूं plus M, plus M ortho and para पे क्या रहता है दोस्तों, इक्वल रहता है। बट प्लस आई की बात करें तो कौन से पे ज्यादा होगा दोस्तों, डिस्टेंस पे डिपेंड करता है तो ऑर्थो का ज्यादा होगा। उसके बाद में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की अगर अपन बात करें दोस्तों तो किसके ऊपर ज्यादा मिलेगी बताओ, ऑर्थो पे ज्यादा मिलेगी, स्वाभाविक सी बात है। प्लस आई इफेक्ट जहां ज्यादा होगा इसका मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहीं ज्यादा होगी, तो कौन सी पोजीशन पे, ऑर्थो पे ज्यादा मिलेगी।
और इसलिए मेजर प्रोडक्ट जो आपका बनेगा वो कौन सा बनेगा दोस्तों, ऑर्थो वाला बनेगा। बात समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ पे अपने क्या बनती है दोस्तों, राइमर-टीमान रिएक्शन में कार्बीन का फॉर्मेशन होता है। कार्बीन अपने पास मिली, यहाँ Cl, यहाँ पे Cl और यहाँ पे क्या दे रखा है दोस्तों, दो टू अनपेड इलेक्ट्रॉन दे रखे हैं। तो ये यहाँ पे और ये यहाँ पे, ये इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, यही है राइमर-टीमान रिएक्शन की कहानी। ये सिग्मा कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो गया। यहाँ क्या आ जाएगा, सी कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे Cl Cl। अब इसमें क्या करवा दो दोस्तों, टोटोमेरिज्म करवा दो। देखो ये बॉन्ड यहाँ पे और ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे, टोटोमेरिज्म, ठीक है। हाइड्रोजन की शिफ्टिंग के कारण फंक्शनल ग्रुप चेंज हो जाते हैं, इसका मतलब वो क्या बन जाएंगे दोस्तों, टोटोमर्स बन जाएंगे। यहाँ डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, यहाँ पे क्या मिला दोस्तों, अब देखो कहानी क्या बयां करती है। यहाँ क्या दे रखा है Cl, यहाँ पे भी क्या दे रखा है Cl। अब यहाँ नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पे H आ गया, इसका मतलब ये बेस हुआ और ये एसिड हुआ, तो कौन सी रिएक्शन हुई, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। इसका H जो है वो ये ले जाएगा, ठीक है। तो एसिड बेस रिएक्शन के कारण कुछ ऐसा हुआ। अब क्या है दोस्तों, OH नेगेटिव दे रखा है, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, Cl को जाना पड़ेगा, एक नन्ही सी जान पर क्या आ जाएंगे दोस्तों, दो OH आ जाएंगे, ये क्या बन जाएगा O नेगेटिव, और यहाँ पे क्या आ जाएंगे दोस्तों CH, यहाँ पे भी OH और OH। एक कार्बन पर दो OH नहीं खटा सकते, इसका मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, वाटर रिलीज कर देंगे। जैसे ही आपने वाटर रिलीज किया किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ये बन गया अपने पास ये O नेगेटिव, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, एल्डिहाइड ग्रुप। अब इसमें H पॉजिटिव दे देंगे तो क्या बन जाएगा, सिनेमेल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो गया। यस करो, ये मेजर प्रोडक्ट मिला है दोस्तों। मेजर कौन सा होगा, ऑर्थो वाला मेजर होगा, माइनर भी बनेगा, ऐसी बात नहीं है, हर रिएक्शन में माइनर प्रोडक्ट बनता है, ठीक है। अगर माइनर की बात करता है तो अपन माइनर बनाएंगे, अदरवाइज नहीं बनाएंगे। माइनर कौन सा बनेगा दोस्तों, पेरा वाला माइनर भी बन सकता है, क्योंकि ये यहाँ पे और ये इसके ऊपर भी अटैक कर सकता है, ठीक है। देखो अभी सवाल में क्या है दोस्तों, यहाँ पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों देखो क्या दे रखा है अपने पास, ये दे रखा है और इसकी पेरा पोजीशन ब्लॉक करके दे रखी है। इसका मतलब क्या बनेगा दोस्तों, मेजर प्रोडक्ट तो जो आपका बनेगा वो कौन सा बनेगा दोस्तों, एस ही बनेगा। यस कनो, बात कंफर्म हो गई होगी। फिर अपने माइनर प्रोडक्ट की अगर अपन बात करें तो दोस्तों यहाँ सी एस थ्री है, अब एच नहीं है, एच होता तो अपने क्या कर देते दोस्तों, टोटोमेरिज्म में पार्टिसिपेट करवा देते, बट यहाँ पे एच नहीं है, इसका मतलब does not show tautomerism, does not show tautomerism, ये शो टोटोमेरिज्म शो नहीं कर सकता दोस्तों, इसका मतलब यही प्रोडक्ट मिलेगा आपका माइनर। क्या मिलेगा, माइनर। तो मेजर प्रोडक्ट आपका एस मिलेगा, इसका मतलब डी भी आंसर आएगा, और माइनर प्रोडक्ट आपका क्या मिलेगा दोस्तों, क्यू भी आएगा, इसका मतलब बी और डी दोनों आंसर आएंगे इसमें। यस करो, बात कंफर्म हो गई होगी। चलो नेक्स्ट सवाल, पैसेज दे रखा है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव एंड सिक्स, बहुत ही प्यारा सा सवाल है। पैसेज देखिए, पढ़िएगा इसको। क्या कह रहा है दोस्तों, P and Q isomers of dicarboxylic acid, इसका मतलब कोई डाई कार्बोक्सिलिक एसिड अपने को दे रखा है, वो क्या कर रहा है, बी आर टू के साथ डीकलर्ड हो जाएगा, इसका मतलब डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, तो कार्बोक्सिलिक एसिड तो ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करते नहीं है, इसका मतलब कोई मल्टीपल बॉन्ड उसमें प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड हो सकता है, ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है। फिर ये कह रहा है कि अगर P को अपन हीट कर देते हैं तो क्या बन जाता है, साइक्लिक एनहाइड्राइड, इसका मतलब कोई सिस फॉर्म होगी, कैसी होगी, सिस फॉर्म, सिस फॉर्म है तो उसको हीट करेंगे तो वो क्या बन जाएगा, साइक्लिक एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। और अगर ट्रांसपोजिशन दे रखी है तो वो क्या नहीं बना पाएगी, साइक्लिक एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगी। फिर ये कह रहा है कि अगर इसको अपन डाइल्यूट एल्कलीन के एमएनओ4 से कर दें तो डाइल्यूट एल्कलीन के एमएनओ4 पिंकी जैसा होता है, कैसा होता है दोस्तों, पिंक कलर का होता है, और ये क्या है, बेयर रीजेंट है, और बेयर रीजेंट आपको पता ही है दोस्तों अनसेचुरेशन टेस्ट देता है, ठीक है, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड। यहां पे क्या दे रखा है दोस्तों, P as well as Q, ठीक है, क्या कर देता है, मोर या फिर मोर देन वन प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है दोस्तों, ठीक है। तो देख लो साहब, अब इसकी कहानी की बात कर लेते हैं दोस्तों। अपने को क्या दे रखा है, C four H four O, C four H four O four, यही दे रखा है दोस्तों। अब अपने क्या बना सकते हैं इसका, ये बना सकते हैं C H double bond C H, और यहाँ पे सी डबल ओ एच, और इधर भी क्या आ जाएगा दोस्तों, सी डबल ओ एच, यही बनाया जा सकता है। ये क्या है दोस्तों, मेलेइक, मेलेइक एसिड बनाया जा सकता है, फ्यूमेरिक एसिड का फॉर्मेशन किया जा सकता है, यानी कि दोस्तों सिस और ट्रांस शो करेगा, क्या शो करेगा, cis and trans, cis and trans, ठीक है। सिस फॉर्म जो है C W S C W S same group same side में है, इसका मतलब उसको क्या बोलेंगे, मिल जाए वो मेलेइक एसिड है, और जो बिछड़ जाए वो क्या है दोस्तों, फ्यूमेरिक एसिड है, ठीक है। तो देख लो साहब क्या कह रहा है, इसकी रिएक्शन करवाते हैं। कहानी कहां से स्टार्ट हो रही है, बी आर टू के साथ रिएक्शन करवा दो। तो अब अपने इसकी बी आर टू के साथ रिएक्शन करवा देंगे दोस्तों, तो क्या हो जाएगा, बी आर टू और एच टू, ठीक है, ब्रोमीन वाटर के साथ क्या हो जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा ही हाल होगा इसका। यहाँ पे सी डबल ओ एच, यहाँ पे सी एच, इधर भी क्या आ जाएगा बी आर, इधर भी क्या आ जाएगा दोस्तों बी आर और C double O H, D coloured हो गया। ये कौन से कलर का होता है दोस्तों, ब्रोमीन वाटर जो होता है वो लाल भूरा होता है, यानी कि रेडिश ब्राउन कलर का होता है। अनसेचुरेशन पाकर वो क्या हो जाता है दोस्तों, डी कलर्ड हो जाता है। तो हो गई बात, ठीक है। नेक्स्ट बात पढ़ते हैं, क्या कह रहा है वो, ये कह रहा है कि अगर उसमें क्या करवा दें दोस्तों, P को हीट करते हैं, P को हीट करते हैं तो इसका मतलब साइक्लिक एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन होता है दोस्तों, ठीक है। तो अब देखते हैं, P को हीट कर दो, एक इनमें से P होगा और एक क्या होगा दोस्तों, Q होगा।
इसका मतलब एक तो अपने क्या दे रखा है दोस्तों, कुछ ऐसा सिस पोजीशन दे रखी है, यानी कि मेलेइक एन एसिड दे रखा है, मेलेइक एसिड दे रखा है, और इसको हीट कर देंगे दोस्तों तो क्या बन जाएगा अपने पास, कुछ ऐसा हालचाल बन जाएगा, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन, यहाँ पे double bond oxygen, double bond oxygen, ये क्या बन गया, मेलेइक एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन हो गया। इसका मतलब ये क्या है दोस्तों, पी है। क्यू ट्रांसपोजिशन में मिलेगा, ट्रांसपोजिशन को अगर अपन हीट करेंगे तो दोस्तों क्या नहीं बन पाएगा, ये साइक्लिक एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन कदापि नहीं हो पाएगा, ठीक है। सिस में सी डब्ल्यू एच दोनों सेम साइड में है। अब देखो आगे वो क्या कहता है, ये कहता है कि अगर पी को फिर क्या कर रहा है कि डाइल्यूट क्या डाल दो, बेयर रीजेंट डाल दो, तो पी और क्यू डिफरेंट प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं दोस्तों, क्या बनाते हैं, डिफरेंट प्रोडक्ट। अब आगे बढ़ते हैं, एक तो अपने को सिस दे दिया, तो सिस जो भी दे रखी है दोस्तों, क्या दे रखी है अपने को, सिस दे रखी है, यहाँ पे सी डब्ल्यू एच, यहाँ पे सी डब्ल्यू एच, एच और एच, ये क्या दे रखा है दोस्तों, सिस फॉर्म दे रखी है। Cis alkene cis addition that is meso का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, cis alkene cis addition that is meso मिलेगा। यानी कि यहाँ पे अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ये दे रखा है dilute KMnO4, dilute KMnO4, Baeyer reagent होता है इन बेसिक मीडियम, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, मीजो कंपाउंड का फॉर्मेशन हो जाएगा। मीजो कंपाउंड ऑप्टिकली इनएक्टिव है दोस्तों, किसके कारण है, इंटरनल कंपेंसेशन के कारण। ये क्या मिल गया दोस्तों आपको, मीजो मिला, और meso compound is optically inactive, optically inactive due to internal compensation, internal compensation molecular symmetry. Yes करो, सही बात है। दूसरा अपने को क्या दे दिया, इसका मतलब ये तो आपका पी है और एक अपने को क्यू दे रखा है, और क्यू इसकी, इसका आइसोमर होगा, और आइसोमर क्या होगा दोस्तों, ये सिस दे रखा है, इसका मतलब वो क्या होगा, ट्रांस होगा साहब, सीधी सी बात, नो बकवास। यहाँ पे क्या बन जाएगा, सी डब्ल्यू एच, और यहाँ पे एच और एच, क्या है दोस्तों, ट्रांसपोजिशन दे रखी है, ठीक है। फ्यूमेरिक एसिड दे रखा है, फ्यूमेरिक एसिड की अगर अपन किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, डाइल्यूट के एम एन ओ फोर, यानी कि बेयर रिजेंट दे रखा है दोस्तों, बेयर रिजेंट के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो ये trans alkene cis addition that is racemic mixture, क्या मिल जाएगा, डी और एल, इक्विमोलर मिक्सचर बनेगा दोस्तों। यहाँ पे सी डब्ल्यू एच, यहाँ पे ओ एच, इधर भी ओ एच और एच, यहाँ पे क्या बन जाएगा दोस्तों, सी डब्ल्यू एच। अब इसी की मिरर इमेज बनेगी दोस्तों, एक आपको डी मिला और एक क्या मिल जाएगा दोस्तों, एल मिल जाएगा, यानी कि एच एच, यहाँ पे एच और यहाँ पे ओ एच, सी डब्ल्यू एच, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, सी डब्ल्यू एच। ये क्या होगा दोस्तों, इक्विमोलर मिक्सचर है तो इसका मतलब क्या होगा, रेसेमिक मिक्सचर। और रेसेमिक मिक्सचर भी कैसा होता है दोस्तों, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है ड्यू टू एक्सटर्नल कंपेंसेशन, ठीक है।
किसके कारण? बाह्य प्रतिकार, बाह्य संतुलन के कारण होता है दोस्तों। इसका मतलब ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव। तो आगे पढ़ो दोस्तों क्या कह रहा है वो, सवाल पढ़ लेते हैं दोस्तों। ये देख लो, यही तो दे रखा है आपका एस, टी और यू, तीनों के तीनों ही आपको क्या मिलेंगे दोस्तों, ऑप्टिकली इनएक्टिव मिलेंगे। बट आपका एस कौन सा है दोस्तों, एस आपका ये है, और टी और यू आपका क्या है दोस्तों, एस दे रखा है, दोनों का मिक्सचर दे रखा है। अब ऑप्शन पढ़ते हैं दोस्तों, इसको साफ कर दें अपन। देखिएगा कहानी क्या बयां कर रही है। देखिएगा दोस्तों पी और क्यू, ठीक है, पी और क्यू की बात हो रही है। ऑप्टिकली एक्टिव नहीं हो सकते, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है दोस्तों। एस कैसा है, मीजो है, मीजो है, और ये क्या है दोस्तों, मिरर इमेज है एक दूसरे की। कैसी है, मिरर इमेज है, और इक्वल इक्यूमोलर मिक्सचर दे रखा है, equimolar mixture of D and L. क्या होगा दोस्तों, रेसमिक मिक्सचर होगा, और racemic mixture is optically inactive due to external compensation. ठीक है, देख लो दोस्तों, पढ़ लो ये क्या कर रहा है, ऑप्टिकली इनएक्टिव एस और optically inactive pair T and U. Yes, ये सही बात है दोस्तों। कौन सा आंसर आ जाएगा आपका, बी आंसर आ जाएगा दोस्तों। यस नो, ये कह रहा है ऑप्टिकली एक्टिव, फिर कह रहा है ऑप्टिकली एक्टिव पेयर, इसका मतलब ये तो ऑप्टिकली इनएक्टिव है और ये पेयर है जो ऑप्टिकली इनएक्टिव है, तो दोनों ऑप्टिकली इनएक्टिव मिलेंगे। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, ये अपने को सवाल जो दे रखा है, देखिएगा कहानी क्या बयां कर रही है। ये देखिए जो अपने को दे रखा है क्यू और वी की बात हो रही है, क्यू और वी की बात हो रही है। अब क्यू अपने पास क्या था दोस्तों, पीछे चलते हैं अपने क्यू अपने बात करें तो कौन सा था दोस्तों, पी और क्यू। ठीक है, पी और क्यू की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, क्यू, यही दे रखा था। देखो तो कहानी क्या है, ये दे रखा है अपने को C H double bond C H और यहाँ पे सी डबल ओ एच और यहाँ पे भी क्या दे रखा है दोस्तों, सी डबल ओ एच। अब इसको हीट कर दो दोस्तों, जैसे ही आपने इसको हीट किया, ठीक है, क्यू, क्यू जो अपने बनाया है, याद करो क्या बनाया था दोस्तों, ये बनाया था अपने एनहाइड्राइड। यहाँ पे क्या आएगा, डबल बॉन्ड ओ और डबल बॉन्ड ओ और ये मिल गया दोस्तों डबल बॉन्ड ओ, एनहाइड्राइड मिला है। ये आपका है दोस्तों क्यू है। अब इसमें क्या डाल दिया दोस्तों, राइने निकल डाल रहे हैं, इसका रिडक्शन करवा रहे हैं, और जैसे ही अपन रिडक्शन करवाएंगे तो किसमें चेंज हो जाएगा दोस्तों, एनहाइड्राइड में ही कन्वर्ट रहेगा, डबल बॉन्ड को रिड्यूस कर देगा ये। ठीक है, ये आपकी क्या बन गई दोस्तों, वी। अब वी की रिएक्शन अपन किसके साथ करवा रहे हैं, A L C L three anhydrous के साथ करवा रहे हैं दोस्तों। कौन सी रिएक्शन हो गई ये, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो गई। कहानी आगे बढ़ाते हैं, ये अपने को दे रखा है और इसकी रिएक्शन अपने किसके साथ करवा रहे हैं दोस्तों, A L C L three के साथ करवा रहे हैं। तो करवा दो दोस्तों, A L C L three क्या है दोस्तों, लुईस एसिड बेस रिएक्शन हो गई, यही है लुईस बेस, ये इसके ऊपर अटैक करेगा तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, कहानी कुछ ये बयां करेगी कि ऑक्सीजन यहाँ पे क्या दे दिया, A L C L three, इसके पास नेगेटिव चार्ज और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इसके पास पॉजिटिव चार्ज। दोस्तों ये जो इलेक्ट्रोफाइल मिला है, कार्बोकैटायन जो मिला है, वो क्या कर लेगा दोस्तों, बैक बॉन्डिंग के कारण मोर स्टेबल रह सकता है, यानी कि stable due to back bonding.
अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे दोस्तों, बेंजीन के साथ की बात हो रही है। ये आपको क्या है दोस्तों, वी, वी की रिएक्शन करवा रहे हैं, वी इलेक्ट्रोफाइल बना लिया, अब इसकी बेंजीन के साथ रिएक्शन करवाते हैं। देख लो दोस्तों किसके साथ रिएक्शन करवाते हैं, बेंजीन के साथ। तो अब अपने इसकी बेंजीन के साथ जैसे ही आपने रिएक्शन करवाई दोस्तों, कौन सी रिएक्शन हो जाएगी देखिएगा, इलेक्ट्रोफिलिक है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी। यहाँ पे क्या आ जाएगा, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ठीक है। यहाँ पे मैं C H two C H two लिख रहा हूं दोस्तों, C H two C H two, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, ट्रिपल, अ, डबल बॉन्ड, यानी कि carbon double bond oxygen, oxygen negative charge, ये दे दिया A L C L three, इसके ऊपर नेगेटिव और ये बॉन्ड बन गया। अब आगे क्या कह रहा है दोस्तों, अब ये कह रहा है कि किसके साथ आगे रिएक्शन करवानी है। देखो ये कह रहा है कि जिंक अमलगम के साथ रिएक्शन करवाओ। जिंक अमलगम आपको पता है किसका फॉर्मेशन कर देगा, जिंक अमलगम क्लीमेंसन रिडक्शन है दोस्तों, CARBONYL COMPOUND को किसमें कन्वर्ट कर देता है, एल्केन में कन्वर्ट कर देगा। तो कर दो दोस्तों एल्केन में कन्वर्ट, ये सीओ ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, जिंक अमलगम, और एस सी एल पाकर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, क्लीमेंसन रिडक्शन हो जाएगा दोस्तों। अब क्लीमेंसन रिडक्शन कैसा है दोस्तों, एसिडिक मीडियम है, और एसिडिक मीडियम पाकर सी डब्ल्यू एच भी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सी डब्ल्यू एच, यानी कि इसको भी एच मिल जाएगा। यस करो, तो यहाँ पे सी डब्ल्यू एच आ गया दोस्तों। अब आगे देखिए क्या दे रहा है दोस्तों, अब आगे रिएक्शन आपसे किससे करवा रहा है, एस थ्री पी ओ फोर के साथ करवा रहा है। अब एस थ्री पी ओ फोर के साथ रिएक्शन करवा रहा है तो कर लो दोस्तों, एस थ्री पी ओ फोर के साथ रिएक्शन करेगा तो दोस्तों कैसा होता है, S three P O four phosphoric acid होता है दोस्तों, किस क्या देगा, एच पॉजिटिव देगा। अब एच पॉजिटिव आपको पता है दोस्तों सी डब्ल्यू एच के साथ रिएक्शन करेगा और किसका फॉर्मेशन कर देगा, कुछ ऐसा हाल कर देगा इसका, वही वापस C H two, C H two, C H two और यहाँ पे क्या आ जाएगा, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और पॉजिटिव चार्ज। ये कौन सी रिएक्शन शो करेगा दोस्तों, वही इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का फॉर्मेशन करेगा। तो क्या मिल जाएगा, यहाँ पे बेंजीन है और यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन आ जाएगा दोस्तों। अब देखो दोस्तों ये अपने क्या क्या पूछा गया था, एक तो अपने से क्या पूछा है, वी पूछा है और एक डब्ल्यू पूछा है। तो वी तो आपका दोस्तों ये हो गया, ठीक है, और डब्ल्यू आपका कौन सा हो गया दोस्तों, ये आपका क्या मिला है, लास्ट वाला प्रोडक्ट डब्ल्यू मिला है। कौन सा आंसर हो गया दोस्तों, देखो वी किसमें है, वी ये रहा, वी ये रहा, ठीक है, वी ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, इसका मतलब वी आपका कौन सा है, ये है, ठीक है, दोनों में से एक आंसर हो सकता है। फिर अपने से क्या पूछा गया है, डब्ल्यू, और डब्ल्यू कौन सा है दोस्तों, कौन सा है, ये या फिर ये, फर्स्ट आंसर आएगा। यस नो, सीओ ग्रुप को अब छेड़छाड़ नहीं कर सकते आप, किसके साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती, ये कीटोनिक ग्रुप रहेगा, कीटोनिक ग्रुप रहेगा। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर मिल गया आपको, ठीक है। चलो ये कौन सा आंसर मिला, फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अपने को कौन सा सवाल दे रखा है, बेहद ही प्यारा सा सवाल दे रखा है दोस्तों, सेवन नंबर सवाल।
देखिए पढ़िए इसको, क्या कह रहा है कि कोई कंपाउंड जेड दे रखा है, इसकी रिएक्टिविटी की बात करनी है। फर्स्ट अपने बात करें तो इसका मोनोक्लोरिनेशन, मोनोहेलोजिनेशन करवा दो, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करेगा, सीधी सी बात, नो बकवास। तो I2 दे रखा है, क्या दे रखा है दोस्तों, I2 दे रखा है। तो I2 के साथ अगर अपन रिएक्शन करवाएंगे तो अपने को ये दे रखा है दोस्तों, यहाँ पे OH दे रखा है और यहाँ पे टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप दे रखा है, ठीक है। और इलेक्ट्रोफाइल अपने क्या कह रहा है, वो आई पॉजिटिव की बात हो रही है। अब आई पॉजिटिव खुद बल्कि ग्रुप है, आई पॉजिटिव क्या है, खुद बल्कि ग्रुप है, और ये टर्सरी ब्यूटाइल भी खुद बल्कि ग्रुप है। तो इसका मतलब ये तो प्लस एम वाला है और ये प्लस आई वाला ही शो कर रहा है, इसके पास अल्फा एच नहीं है, इसका मतलब ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो नहीं कर सकता। तो किसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट मिलेगा दोस्तों, किसके अकॉर्डिंग, ये प्लस एम के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट मिलेगा जो ऑर्थो और पेरा प्रोडक्ट बनाता है, जिसमें से पेरा पे वो नहीं अटैच कर पाएगा। क्यों? क्योंकि बल्कि टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो स्टेरिक क्राउडिंग बहुत ज्यादा है, और आई भी क्या है, खुद एक लार्ज ग्रुप है, यानी कि बड़ा है। तो कौन सा प्रोडक्ट मिलेगा दोस्तों, मात्र ऑर्थो वाला प्रोडक्ट मिलेगा। यहाँ पे आ जाएगा OH, यहाँ पे टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप, यहाँ पे भी इन दोनों के बीच में भी नहीं आ सकता। क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये ऑर्थो पे आई आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए फिर वो क्या कह रहा है, फिर अगर अपन बात करें तो डाई हेलोजिनेशन करवा दो, क्या करवा दो, डाई हेलोजिनेशन करवा दो। अब यहाँ पे अपने को क्या दे दिया, बी are to दे दिया। किसकी बात कर रहा है दोस्तों, डाई हेलो सब्स्टिट्यूएंट की बात कर रहा है, और अपने को क्या दे रखा है, बी आर दे रखा है। तो कर लो दोस्तों, बी आर की अगर अपन बात करें, डाई, डाई की बात कर रहा है वो, किसकी बात कर रहा है, डाई। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें दोस्तों तो क्या आ जाएगा, यहाँ OH दे रखा है, ये टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप दे ही रखा है अपने को, यहाँ पे बी आर पॉजिटिव दे रखा है, और वो भी कितने लगाने हैं दोस्तों, two group. Electrophilic substitution reaction हो रही है, अपने को पता है। कौन से पे आएगा दोस्तों, ये इसकी ऑर्थो पोजीशन है और ये इसकी पेरा पोजीशन है, ये इसकी ऑर्थो पोजीशन है। यहां जल्दी से आ नहीं सकता, क्यों? क्योंकि क्राउडिंग बहुत ज्यादा है, ठीक है, स्टीरिक क्राउडिंग बहुत ज्यादा है। तो फर्स्टली तो कहां पे अटैच होगा, यहां पे, और सेकंड वाला कहां पे अटैच होगा दोस्तों, इसकी पेरा पोजीशन पे होगा। यहां दोनों की क्या लगेगी दोस्तों, क्राउडिंग लगेगी। यस नो, जी हाँ। तो कौन सा प्रोडक्ट अपने पास मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा, यहाँ पे OH, यहाँ पे डाई ब्रोमिनेशन आपने करवाया है, तो यहाँ पे ये बन जाएगा दोस्तों, ठीक है, बात समझ में आ गई। फिर अपने क्या कह रहा है दोस्तों, ट्राई हेलो सब्स्टिट्यूएंट, और क्या दे दिया दोस्तों, Cl दे दिया। क्या दे दिया भला, Cl दे दिया। तो देख लो दोस्तों, यहाँ पे इसका ट्राई हेलोजिनेशन करवाएंगे तो अब आपकी मजबूरी हो गई है दोस्तों कि Cl आप कहाँ लगाओगे, पहले तो आप यहीं लगाओगे Cl, फिर आप यहाँ Cl, फिर यहाँ Cl, यही बनेगा दोस्तों ट्राई ब्रोमो प्रोडक्ट, ठीक है, ट्राई क्लोरो प्रोडक्ट, ठीक है। अब देख लो वो ऑप्शन क्या क्या कहना चाह रहा है।
The steric effect of halogen, halogen खुद एक बल्कि ग्रुप है, इसका मतलब खुद क्या शो कर रहा है दोस्तों, स्टेरिक क्राउडिंग शो कर रहा है। आप देख सकते हैं आयोडीन बी आर, ठीक है, सी एल फिर भी छोटा हो गया, लेकिन ट्राई ब्रोमो प्रोडक्ट बनाएंगे तो वो भी क्या करेगा दोस्तों, क्राउडिंग शो करेगा, ठीक है। फिर ये क्या कर रहा है, the steric effect of tertiary butyl, ये लो जी सबसे लोचा है तो यही कर रहा है, टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप ही, नहीं तो मेजर प्रोडक्ट आपका पेरा बनना चाहिए था मोनोहेलोजिनेशन में, कौन सा बना, ऑर्थो बना, क्यों, क्योंकि ये खुद एक क्या है दोस्तों, बल्कि ग्रुप है, है। स्टीरिक क्राउडिंग सबसे ज्यादा यही तो कर रहा है। अब आपको पता है ये प्लस एम है और ये प्लस, प्लस आई है, मोर इफेक्टिव कौन हुआ दोस्तों, plus M is more effective. Plus M decide करेगा कि इलेक्ट्रोफाइल कहां पे एडिशन होगा, ठीक है। तो कौन एडिशन करेगा, फिनोलिक समूह is electronic, electronic effect show करेगा, यस, शो बात सही बात है। फिर क्या कर रहा है, टर्सरी ब्यूटाइल समूह के इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट, नहीं नहीं नहीं, कौन डिसाइड करेगा दोस्तों, ये डिसाइड करेगा। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, ए बी सी तीनों आंसर आ जाएंगे दोस्तों, ठीक है, बात कंफर्म हो गई। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्या दे रखा है दोस्तों, देखो तो जरा, ये GRIGNARD REAGENT के साथ रिएक्शन की बात हो रही है। अब अपने को पता है दोस्तों, सबसे जो GRIGNARD REAGENT जो रिएक्शन देता है वो एसिड बेस रिएक्शन सबसे स्ट्रॉन्ग होती है, जिसको अपने एनसीईआरटी में जेरी विटिनॉफ मेथड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या दे रखा है, पॉजिटिव, यहाँ पे नेगेटिव दे रखा है, आर एम जी एक्स किसके साथ, एच एल्केन का फॉर्मेशन हो जाएगा और क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाता है। ये तो दुनिया की सबसे फास्टली रिएक्शन होती है acid base reaction. Z is equal to क्या हो सकता है दोस्तों, Z is equal to आपका क्या हो सकता है, फ्लोरीन हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है, सनम हो सकती है, कालिया हो सकता है, यानी कि सल्फर क्लोरीन हो सकता है। इनके साथ में जब भी H अटैच है इसका मतलब GRIGNARD reagent acid base reaction show करता है, ठीक है। इनके बाद में कौन शो करेगा दोस्तों, CARBONYL COMPOUND के साथ में addition, nucleophilic addition reaction show करता है, जल्दी ब्रेक हो जाते हैं, क्यों, इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज और इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव चार्ज। MgX इसके ऊपर RMgX जल्दी से, क्यों, क्योंकि pi bond is weak bond then strong then sigma bond, ठीक है, वीक बॉन्ड है इसलिए ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो कर देता है। अगर अपने को किसके साथ रिएक्शन करवानी है, किसी एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्शन करवानी है, तो कौन जल्दी रिएक्शन करेगा दोस्तों, एक ये इसके ऊपर अटैक करे, इसको भगाए, ये तो सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है कंपेयर टू पाई बॉन्ड, तो यहाँ पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, यहाँ सिग्मा बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, जल्दी कौन ब्रेक होगा दोस्तों, pi bond is weak bond होता है, पार्शियली ओवरलैपिंग होती है, यानी कि साइड टू साइड ओवरलैपिंग होती है, और सिग्मा बॉन्ड में हेड टू हेड ओवरलैपिंग होती है, तो head to head overlapping strong bond का फॉर्मेशन करती है। इसका मतलब इसका रेट ऑफ रिएक्शन कमजोर रहेगा, इसका रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा रहेगा, ठीक है। तो अब, अब इस सवाल पर आते हैं दोस्तों, ये सवाल क्या कह रहा है, ये देखो किसके ऊपर रिएक्शन करेगा दोस्तों, CARBONYL COMPOUND पे या सीएल पे। CARBONYL COMPOUND की रिएक्टिविटी क्या है दोस्तों, ज्यादा है, इसका मतलब ये GRIGNARD REAGENT अपने को दे रखा है, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी गई तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, देखते ही देखते अपने पास ये मिल गया।
यहाँ पे क्या दे रखा है, Cl दे रखा है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, यही तो मिला, ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज दे रखा है। यहाँ पे क्या दे रखा है दोस्तों, सी एस थ्री, और यहाँ पे सी एस थ्री आ जाएगा, और इसके ऊपर एम जी पॉजिटिव और बी आर आ गया दोस्तों। अब ये इंट्रामोलिकुलर S N two reaction show करेगी दोस्तों, क्यों? क्योंकि इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव चार्ज, ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल हो गया। अब ये इसके ऊपर अटैक करेगा, इसको भगाएगा। ये कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, इसको अपन बोलते हैं इंट्रामोलिकुलर, इंट्रामोलिकुलर S N two reaction है दोस्तों। जब एक में ही न्यूक्लियोफाइल और एक में ही क्या है, लिविंग ग्रुप प्रेजेंट होता है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, क्या बोला जाता है दोस्तों, यानी कि इंट्रामोलिकुलर एस एन टू रिएक्शन। ठीक है, तो ये इसके ऊपर अटैक करेगा तो दोस्तों कितने कार्बन की रिंग बन जाएगी, देखो वन टू थ्री फोर कार्बन दे रखा है, यानी कि वन टू थ्री फोर कार्बन और एक ऑक्सीजन। तो देखिएगा दोस्तों कहानी यही बयां करती है कि ये ऑक्सीजन यहां आ जाएगा और जहां से ऑक्सीजन आ रहा है वहां से दो सी एस थ्री अटैच हैं दोस्तों, दो पंखुड़ियां लगी हुई है, तो ये प्रोडक्ट आपका मेजर बन जाएगा। ये बन गया दोस्तों आपका लास्ट प्रोडक्ट। यस करो, यही रिएक्शन थी, यही रिएक्शन थी। यस करो, चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कौन सा फोर्थ आंसर आ जाएगा आपका डी, यानी कि नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या कह रहा है दोस्तों, ये कोई क्या दे रखा है, ETHER दे रखा है, ठीक है, हाइड्रोलाइसिस इन एसिडिक मीडियम, कौन जल्दी फास्टली रिएक्शन करेगा दोस्तों। अब आपको पता है कि एसिडिक मीडियम दे दिया, इसका मतलब एस एन वन रिएक्शन होगी। कौन सी रिएक्शन होगी दोस्तों, एस एन वन रिएक्शन होगी। आपने ETHER में S N one S N two की बातें होती हैं जब भी, तो क्या आता है दोस्तों, या तो three degree, three degree carbon present है या फिर बेंजाइलिक ग्रुप प्रेजेंट है। मिनिमम ग्रुप यही होता है दोस्तों। नॉर्मली अगर अपन देखते हैं तो बेंजाइलिक ग्रुप है, तो कौन सी रिएक्शन की ओर इशारा होता है दोस्तों, एस एन वन रिएक्शन की ओर इशारा होता है। ठीक है, या तो थ्री डिग्री कार्बन प्रेजेंट है या फिर बेंजाइलिक ग्रुप प्रेजेंट है, इसका मतलब कौन सी रिएक्शन होगी, एस एन वन होगी, अदरवाइज एस एन टू होगी, वो सॉल्वेंट के ऊपर डिपेंड करेगी। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो कौन सी होगी दोस्तों, ये देखो एस एन वन की ओर इशारा कर रही है, देखो एक नन्ही सी जान पे तीन तीन पीएच लगी हुई है, इसका मतलब थ्री डिग्री कार्बन है और थ्री डिग्री कार्बन है और बेंजीन भी दे रखी है, इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, यही तो हो गया बेंजाइलिक ग्रुप। ठीक है, तो ये कौन सी रिएक्शन है, एस एन वन की ओर, कौन सी रिएक्शन, एस एन वन रिएक्शन हो गई। अब देखो पढ़िए इसको, क्या कहना चाह रहा है वो, ये कह रहा चाह रहा है कि एक फिनाइल ग्रुप है उसको अगर रिप्लेस कर दे मिथाइल ग्रुप से तो क्या रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज हो जाएगा? नहीं, ये तो गलत बात हो गई दोस्तों। ये क्या कह रहा है कि अगर एक फिनाइल है, इस एक फिनाइल को अपन सी एस थ्री से रिप्लेस कर दें, क्या कर दें, सी एस थ्री से रिप्लेस कर दें, तो एक तो ये कार्बोकैटायन और पहले वाला जो अपने कार्बोकैटायन बना था वो कौन सा बनेगा दोस्तों, ये वाला कार्बोकैटायन बना रखा था। बताओ किसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है, इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है। क्यों? क्योंकि ड्यू टू रेजोनेंस, यानी कि तीन तीन बेंजीन रिंग के साथ मजे लिए जा रहे हैं, यहाँ पे दो बेंजीन रिंग और एक अल्फा एच हो गया, यानी कि हाइपर कॉन्जुगेशन हो गया, तो resonance is more effective than hyper conjugation, इसका मतलब इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा थी, इसका मतलब रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज की बजाय डिक्रीज हो जाएगा दोस्तों। तो ये अपना आंसर नहीं हो सकता। यस करो।
दूसरे ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। One phenyl group replace paramethoxy phenyl group, yes, इससे इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। अब तीव्र पूछा है उसने, तो बात कर लेते हैं दोस्तों। एक फिनाइल को रिप्लेस करा दो दोस्तों, किससे भला, इससे रिप्लेस करवा दो। यहाँ पे ये कार्बोकैटायन बनाया आपने, यहाँ पे पैरामेथोक्सी लगा दो दोस्तों। पैरामेथोक्सी लगाओगे, एक ही बेंजीन को रिप्लेस करवाई है आपने, एक ही बेंजीन को रिप्लेस करवाई है, तो ये मिल गया दोस्तों। और एक जो अपने था वो ये वाला कार्बोकैटायन था। अब बताइए इसका रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज हो जाएगा दोस्तों, क्यों? क्योंकि प्लस एम वाला इंक्रीज हो गया और प्लस एम वाला रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करेगा, क्यों? क्योंकि स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन इंक्रीज हो जाएगी, तो इसका मतलब ये तीव्रतम है, ठीक है। लेकिन क्या ये सबसे ज्यादा है? क्यों? क्योंकि उसने तो पूछा है फास्टली रिएक्शन कौन करेगा। तो आगे और बढ़ते हैं दोस्तों, ये क्या कह रहा है, two phenyl group are replace by two paramethoxy benzene, ठीक है। तो फिनाइल यानी कि बेंजीन, तो अपने अगर इसमें चेंज कर दें तो इसकी जगह पर एक और मिथोक्सी ग्रुप लगा दें तो ये क्या हो गया दोस्तों, प्लस एम वाला हो गया। और प्लस एम वाले क्या करेंगे दोस्तों, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को और इंक्रीज करेंगे। इसका मतलब ये बात सत्य घटना पर आधारित हो गई दोस्तों, यही आपका आंसर आ जाएगा। यस नो, बात समझ गए होंगे। स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन देखी जाती है किसमें भला, एस एन वन रिएक्शन में, इसका मतलब ये सही है। आगे बढ़ते हैं, क्या इससे भी कोई और, no structure change in made of made to X, तो एक्स में अगर किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं करेंगे तो क्या रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा रहेगा? नहीं नहीं नहीं, ये गलत बात हो गई दोस्तों। क्यों? क्योंकि प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, इसका मतलब कौन सा आंसर, थर्ड आंसर। यस नो। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कौन सा सवाल दे रखा है अपने को, ये पैसेज दे रखा है बेहद ही प्यारा सा। देखिए दोस्तों क्या कह रहा है ये, इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाओ, लुत्फ उठाओ। तो चलो रिएक्शन करते हैं दोस्तों, अपने यहीं पे इसकी रिएक्शन करने हैं। देखिएगा यहाँ पे क्या दे दिया दोस्तों, O और H, ठीक है। पहले अपने इसकी रिएक्शन इसके साथ करवा देते हैं। किसके साथ कह रहा है वो, NaNH2 excess में दे दिया। अब आपको पता है दोस्तों NaNH2 आपको एक्सेस में दे रखा है, तो पहले किसके साथ रिएक्शन करेगा, जो मोर एटम के साथ में हाइड्रोजन होगा, एसिड बेस रिएक्शन जोरदार होगी। बताओ, एक तो ट्रिपल बॉन्ड के साथ में हाइड्रोजन दे रखा है, एक ऑक्सीजन के साथ में हाइड्रोजन दे रखा है, इनमें से मोर एसिडिक हाइड्रोजन कौन है, ट्रिपल बॉन्ड वाला या ऑक्सीजन का? जिसकी ईएन ज्यादा होगी वो मोर एसिडिक हाइड्रोजन रखेगा, किसकी, ऑक्सीजन की। इसका मतलब पहले ये जाएगा, पहले कौन जाएगा, पहले की अगर अपन बात करें तो कौन सा जाएगा दोस्तों, ये वाला जाएगा। इसके ऊपर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज, यस करो। फिर आपने को क्या दे रखा है, ट्रिपल बॉन्ड। फिर यहाँ पे दूसरी बार दूसरा मोल ये जाएगा, बात समझ गए ना, दूसरा मोल ये जाएगा। अब देखो कहानी बयां हो रही है कि एक्सेस में है तो दोनों के साथ रिएक्शन होगी। फिर किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हैं दोस्तों, ये करवा रहा है कि C S three C H two one equivalent के साथ रिएक्शन करवाइए, वन मोल दे रखा है दोस्तों। देखिएगा गौर से, यहां इथाइल है और यहां पे क्या दे दिया दोस्तों, आई। अब इन दोनों में से स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल यानी कि ईएन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कंजूसी के, ईएन जितनी ज्यादा होगी वो डोनेट उतना ही कमजोर होगा दोस्तों, उतना ही कम करेगा। इसका मतलब स्ट्रॉन्ग बेस कौन हुआ, अब स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन हुआ, ट्रिपल बॉन्ड या ऑक्सीजन? ट्रिपल बॉन्ड हुआ। अब जल्दी डोनेट कौन करेगा जिसकी ईएन कम है, तो ये अब इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों, यहां आई को जाना ही पड़ेगा। अब जैसे ही आई को गया दोस्तों तो क्या बन जाएगा, कार्बन, यहां पे क्या आ जाएगा दोस्तों, ट्रिपल बॉन्ड। यस करो, यहां पे ट्रिपल बॉन्ड के साथ में क्या आ जाएगा, मैं ये लिख दूं C H two C S three और यहां पे क्या आ जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा हाल है ऑक्सीजन, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज। बात कंफर्म हो गई। फिर ये कह रहा है कि सी एस थ्री आई के साथ एक बार और रिएक्शन करवाओ। जैसे ही आप सी एस थ्री और आई के साथ रिएक्शन करवाओगे तो अब कौन अटैक करेगा दोस्तों, ये अब ऑक्सीजन न्यूक्लियोफाइल है, इसके ऊपर अटैक करेगा। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड, यहां पे क्या आ जाएगा सी एच टू, यहां पे सी एस थ्री और यहां पे क्या आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा ओ सी एस थ्री। यस करो, ये बन गया दोस्तों। अब ये कह रहा है कि एच टू की रिएक्शन करवा दो लिंडलार कैटालिस्ट। अब लिंडलार कैटालिस्ट यानी कि PdBSO4, PdBSO4 partially, partially reduction करता है, आंशिक बनाया आपने यानी कि आंशिक अपचयन करेगा दोस्तों। तो करवा दो दोस्तों H two P D B S O four की प्रेजेंस में, P D B S O four की प्रेजेंस में क्या करवा दोगे दोस्तों, कैसा होगा, सिन एडिशन करता है, सिस एल्कीन का फॉर्मेशन कर देगा। किसका फॉर्मेशन कर देगा, सिस एल्कीन। तो करवा दो दोस्तों, किसका फॉर्मेशन करें, मैं इसको यहां लिख रहा हूं, यहां पे क्या आ जाएगा, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, यहां पे H, यहां पे क्या आ जाएगा दोस्तों, H। Yes करो। अब देखिएगा फिर उसने क्या किया दोस्तों, कुछ ऐसी कहानी रची गई कि यहां पे क्या है C H two C S three और यहां पे क्या दे रखा है दोस्तों C H two C H two और यहां पे क्या आ जाएगा ओ सी एस थ्री। ये बन गया आपका X। याद रखिएगा क्या बन गया दोस्तों, X, ये बन गया है ना। अब X देखो आगे देखते हैं, ये आपका M था, M से आपने X बनाया। अब क्या पूछा गया है आपने सवाल देखिए, X पूछा गया है दोस्तों। X कौन है, देखो इसको गौर से, कौन हो सकता है ये, क्या पहला ही हो सकता है, C S three O C H two C H two, देख लो दो बार पंखुड़ियां, यानी कि C H two C H two double bond, यहां पे क्या है C H two C S three. Yes पहला हो सकता है। दूसरा हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, ये ट्रांस बनाकर दे दिया। तीसरा हो सकता है क्या, नहीं, यहाँ पे C H two C S three है, ये तो गलत हो गया दोस्तों, क्यों, ठीक है, यहाँ पे भी ऐसा भी नहीं हो सकता। इसका मतलब कौन सा आंसर आ गया दोस्तों, टेन नंबर का आंसर अपना मिल गया फर्स्ट। हो गई बात।
क्योंकि अपने इसको साफ करना पड़ेगा, ध्यान से देख लीजिएगा दोस्तों। कौन सा आंसर मिल गया अपने को, फर्स्ट आंसर मिल गया, ठीक है। यानी कि मैं इसको ऐसे कर दूं, क्या कर दिया दोस्तों, ये मिल गया अपने को, ठीक है, हो गया। पहले उसने उसके साथ रिएक्शन की NaNH2, ठीक है, पहले किसके साथ रिएक्शन करेगा, इसके साथ, क्योंकि मोर एसिडिक है, उसके बाद में इसके साथ करेगा सेकंड मोल। अब इन दोनों में से न्यूक्लियोफिलिसिटी किसकी ज्यादा है दोस्तों, जिसकी EN कम होगी, पहले ये अटैक कर रहा है पहले, इसलिए एथाइल इसके साथ आएगा ट्रिपल बॉन्ड के साथ। बात समझ गए। चलो अब देखिएगा दोस्तों, अपने एक्स मिल गया, ठीक है। अब अपने क्या पूछा गया है, क्या इसमें से कुछ पूछा गया है, इसमें से अगर अपन बात करें तो अपने को कुछ ये पूछा गया है, इसका मतलब इससे क्या कह रहा है दोस्तों, एक्स क्रियात्मक समूह हो गया। इससे पहले अपने को क्या देखना पड़ेगा दोस्तों, वाई की बात करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसको मैं साफ करने जा रहा हूं, लो जी। अब ये अपने को दे दिया, किसके साथ रिएक्शन करवा रहा है देखो, ये दे रखा है दोस्तों कार्बन, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड, इसके पास नेगेटिव दे दिया। अब ये क्या है दोस्तों, देखो तो जरा गौर से, फर्स्ट किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, NaNH2 के साथ रिएक्शन कर रहा है, और वो भी दो इक्विवेलेंट के साथ। तो अब देखो आप, ये इसके साथ भी रिएक्शन कर लेगा, इसके साथ भी, इसका ऑक्सीजन भी H ले जाएगा, तो दोनों के साथ रिएक्शन करेगा, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया दोस्तों। ये नेगेटिव चार्ज यानी कि न्यूक्लियोफाइल बन गया। और अब ये किसके साथ, सेकंड वाले के साथ रिएक्शन करेगा। सेकंड वाला आपको क्या दे रखा है, देखो तो जरा गौर से, यहाँ पे ये दे रखा है और यहाँ पे ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज, और यहाँ पे क्या दे रखा है दोस्तों, बी आर। यस नो। अब ये इसके ऊपर अटैक करेगा, ये भाग जाएगा, तो भगा दो दोस्तों। जैसे ही आपने इसको भगाया तो क्या बन जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा मिला, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड, यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, CH2 लिख दूं मैं, यहाँ पे क्या है CH3 और ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज आ गया। अब नेगेटिव चार्ज इसका हाइड्रोलाइसिस करवा रहा है, इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों, मिल्ड हाइड्रोलाइसिस है, इसका मतलब OH आ जाएगा। यहाँ पे ऑक्सीजन नेगेटिव था, H आ गया। फिर ये क्या कर रहा है, PDC दे दिया दोस्तों। अब ट्रिपल बॉन्ड को किसमें कन्वर्ट कर देगा दोस्तों, सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट कर देगा, तो करवा दो दोस्तों, क्या बन जाएगा, CH3 CH2 CH2 CH2, फिर CH2 CH और यहाँ पे CH3 और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, OH, ये बन गया। देख लो नंबर ऑफ कार्बन काउंट कर लेना, one two three four five six seven, one two three four five six seven, ये बन गया। अब ये क्या कर रहा है, CrO3, CrO3 क्या काम करेगा दोस्तों, ऑक्सीडेशन करेगा, 2 डिग्री ALCOHOL को कीटोनों में चेंज कर देगा, 1 डिग्री को किसमें, एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा ना। तो CrO3 के साथ जैसे ही आपने ऑक्सीडेशन करवाया क्या मिल जाएगा, CH3 CH2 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 और क्या आ जाएगा दोस्तों, CH2, और यहाँ पे अपने मिल गया C double bond O CH3। ये आपका क्या हो गया दोस्तों, Y। अब X और Y को देख लो दोस्तों क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। ये तो अपना Y मिल गया और X अपना क्या मिला था दोस्तों, कुछ ऐसी ही कहानी रखी गई थी। X अपने पास मैं इधर लिख लेता हूं, X इन दोनों का रिश्ते की बात करनी पड़ेगी दोस्तों कि ये रिश्ता क्या कहलाता है।
यहाँ पे क्या दे रखा है, C H two C H two, क्योंकि अपन ये बना चुके हैं डबल बॉन्ड, यहाँ पे क्या आ जाएगा C H two C S three, ठीक है, यहाँ पे एच और यहाँ पे एच। देखो नंबर ऑफ कार्बन पहले तो कितने हैं, one two three four five six seven, उसमें भी सेवन है, उसमें भी सेवन है। यस करो, बात कंफर्म है। चलो अब मिलाते हैं दोस्तों, क्या कह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि correct statement of Y, product Y के लिए बात हो रही है, ये वाई है दोस्तों। ये क्या कह रहा है कि जो अपने दे रखा है वो टोलेन टेस्ट पॉजिटिव देता है, क्या ये टोलेन टेस्ट देता है? नहीं दे सकता दोस्तों, इसका मतलब ये तो गलत हो गया। ये फंक्शनल ग्रुप ऑफ एक्स, क्या ये इसका फंक्शनल ग्रुप है? जी हाँ, फंक्शनल ग्रुप किसी भी कंडीशन में चेंज हो जाता है तो इसका मतलब वो एफजीआई होगा, बट फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स तो हैं, लेकिन ये क्या नहीं है दोस्तों, टोलेन टेस्ट पॉजिटिव नहीं दे सकता। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये क्या कह रहा है कि टोलेन टेस्ट पॉजिटिव गलत हो गई दोस्तों, बात ही गलत हो गई। ये वाई की बात कर रहा है, वाई टोलेन टेस्ट नहीं देगा ना ही एक्स देगा, कहानी खत्म है दोस्तों। फिर आगे देखिए क्या कह रहा है, एक्स जीआई शो करता है, एक्स का जीआई आइसोमर है, ये इसका आइसोमर है क्या? आइसोमर तो है लेकिन जीआई नहीं है दोस्तों। क्यों? क्योंकि इनमें unsaturation carbon double bond oxygen है और इसमें कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, इसका मतलब एफजीआई है ये। तीसरा पढ़िए, ये क्या कह रहा है, पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। क्या ये पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा? यस, पिछले सवाल में आपने बात की थी, जिसके पास C S three C O group होगा वो क्या देगा दोस्तों, आई टू प्लस बेस के साथ में आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, येलो पीपीटी बना देगा, ये देगा दोस्तों। अब ये क्या कह रहा है, एक्स का फंक्शनल ग्रुप आइसोमर है, यस फंक्शनल ग्रुप आइसोमर है, ये बात सत्य हो गई, इसका मतलब सी आपका आंसर हो गया। डी के बारे में देखिए, ये पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देता है और एक्स का जीआई है, ये बात गलत हो गई, जमी नहीं दोस्तों। इसका मतलब कौन सा आंसर आएगा दोस्तों, सी आंसर आएगा। यस नो, तो साफ कर दें इसको, आंसर अपना कौन सा मिल गया दोस्तों, सी आंसर मिल गया, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं, कौन सा सवाल अपने को दे रखा है, बेहद ही प्यारा सा सवाल दे रखा है, देख लो। देखो दोस्त, ये अपने को सवाल दे रखा है कि एसिटिलीन दे रखी है, एसिटिलीन किसके साथ रिएक्शन करेगी, क्या KMnO4 base के साथ रिएक्शन करेगी? तो आपको पता है दोस्तों ऑक्सीडाइज्ड हो जाएगा, CO2 का फॉर्मेशन हो जाएगा, इसका मतलब ये अपना नहीं हो सकता आंसर। क्यों? क्योंकि ये नहीं बनाया जा सकता इससे। दूसरे की अगर अपन बात करें, क्यों KMnO4 आपको पता है बेसिक मीडियम हीट दे रखा है, तो दोस्तों क्या कर देगा, फॉर्मिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा, और फॉर्मिक एसिड CO2 में ऑक्सीडाइज्ड हो जाती है, आपको पता ही है दोस्तों। क्यों? क्योंकि फॉर्मिक एसिड KMnO4 की प्रेजेंस पाकर CO2 में कन्वर्ट हो जाती है। फिर अगर अपन बात करें तो क्यों? क्योंकि ये काम नहीं कर रहा है इसके ऊपर। फिर अगर अपन बात करें तो ये क्या है, SnSCl, SnSCl कुछ नहीं कर सकता दोस्तों इसका, ठीक है। किसको चेंज करता है वो, तो नाइट्रोबेंजीन को एनिलीन में कन्वर्ट करने के लिए बेहद ही प्यारी सी रिएक्शन है एनसीईआरटी की। चलो ये नहीं हो सकता, लो ये बात हो गई, रेड होठों से लगा लो दोस्तों, अब रेड होठों से लगाओ, मस्त रहो, ठीक है। किसको? एसिटिलीन को जैसे ही आपने रेड होठों से लगाई तो किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों? देखो जरा, ये आपने जैसे ही रेड होठों से लगाई तो बेंजीन का फॉर्मेशन हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? रेड होठों से लगाने के बाद में। फिर ये क्या कह रहा है, ये आपको दे रखा है दोस्तों, हीट करवा दी और क्या दे दिया दोस्तों, ये कह रहा है कि HNO3 के साथ रिएक्शन करवा दो H2SO4 की प्रेजेंस में, ठीक है, और हीट कर दो। अब आपको पता है दोस्तों, जब भी 60 डिग्री टेम्परेचर से ऊपर होता है तो डाई नाइट्रेशन हो जाता है। तो पहले तो मोनोनाइट्रेशन होगा, इसका क्या होगा दोस्तों, मोनोनाइट्रेशन, और हीट करने का साइन दे दिया, इसका मतलब डबल नाइट्रेशन हो जाएगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, NO2, NO2 minus M effect show करेगा, इसका मतलब मेटा नाइट्रेशन होगा। यस करो। फिर ये क्या कह रहा है दोस्तों, ये दे दिया आपको, कौन सा दे रखा है, H2S और अमोनिया। अब देखिएगा इसको, H2S plus ammonia क्या दे दिया दोस्तों, गौर से देखिए, अमोनिया NH3, ये आपस में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर लेते हैं, NH4SH। NH4SH क्या होता है दोस्तों, S नेगेटिव, SH नेगेटिव, या तो आपको SH नेगेटिव दे रखा हो या फिर किसी भी फॉर्म में माइनस एस माइनस टू दे रखा हो, तो इसका मतलब ये सिलेक्टिव रिडक्शन का काम करता है। सिलेक्टिव रिडक्शन का मतलब क्या हो गया दोस्तों, मैं यहाँ पे NH4SH लिख रहा हूं, ठीक है, या फिर इसकी जगह पर आपको क्या दिया हो सकता है, Na2S दिया हो सकता है, ठीक है, या फिर NaSH दिया हो सकता है। ये क्या काम करेगा दोस्तों, सिलेक्टिव रिडक्शन करेगा। सिलेक्टिव का मतलब दो NO2 दे रखे हैं या कितने भी NO2 दे रखे हैं तो एक NO2 को NH2 में कन्वर्ट कर देगा। तो जैसे ही आपने इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाई तो ये किस में कन्वर्ट हो गया दोस्तों, NH2 में कन्वर्ट हो गया, और यहाँ पे क्या रहा, NO2, एक का रिडक्शन हो गया। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये नाइट्रस एसिड के साथ रिएक्शन करवा रहा है, ठीक है, नाइट्रस एसिड और एसिडिक मीडियम में रिएक्शन करवा रहा है। तो जैसे ही आप इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाओगे, HNO2 के साथ, तो आपको पता है दोस्तों क्या हो जाएगा, नाइट्रेशन, एजोटिजेशन, डाई एजोटिजेशन हो जाएगा, और di azotization benzene diazonium salt का फॉर्मेशन हो जाएगा। एनिलीन इसके साथ रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर लेगी दोस्तों, N2 पॉजिटिव Cl नेगेटिव, और यहाँ पे क्या रहेगा दोस्तों, NO2। यस करो, ये Cl नेगेटिव है दोस्तों, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन हो गया। फिर वो कह रहा है कि हाइड्रोलाइसिस करवा दो दोस्तों। जैसे ही आप हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो N2 is good leaving group होता है दोस्तों, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका, ये PHENOL में कन्वर्ट हो जाएगा, ये बन जाएगा आपका मेटानाइट्रोफिनोल का फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, मेटानाइट्रोफिनोल। देख लो दोस्त, क्या यही बन रहा है, देख लो कितने ऑक्सीजन है दोस्तों, NO2 के पास टू है और एक ऑक्सीजन है, थ्री है, एक नाइट्रोजन है दोस्तों। हाइड्रोजन कितने दे रखे हैं अपने, ये दे रखे हैं सी सिक्स एच फाइव दे रखा है, सही बात बोल रहा है। एक हाइड्रोजन ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, फाइव है, सही है। इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आपको पी का आंसर आपको थर्ड मिलेगा। इसका मतलब पी का आंसर बी और सी में से दोनों में से एक हो सकता है। बात कंफर्म हो गई। आगे बढ़ते हैं, अब दूसरे ऑप्शन की बात करेंगे, इसलिए अपने को ये ऑप्शन साफ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा दोस्तों कौन सा मिला, ये अपने थर्ड ऑप्शन मिल गया, यस कनो, तो ए का अपने को थर्ड मिल गया। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये अपने को दे रखा है, देखो इसको गौर से, क्या दे रखा है, बेंजीन डाइओल दे रखा है, यस कनो, बेंजीन डाइओल दे रखा है। क्या है ये, रिसोर्सिनॉल बोलते हैं इसको प्यार से, क्या बोला जाता है, रिसोर्सिनॉल। तो अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे, के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो कुछ कर नहीं पाएगा ये, ठीक है। एच एस एन एस सी एल के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो भी ये कुछ नहीं कर पाएगा। इसका मतलब ये इसके साथ रिएक्शन करवाते हैं कंसंट्रेट H two S O four sixty degree पे, ठीक है। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा दोस्तों, सल्फोनेशन हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, सल्फोनेशन। तो करवा दो दोस्तों सल्फोनेशन। जैसे ही अपने क्या दे रखा है, कुछ ऐसा दे रखा है OH और OH, ठीक है। अब इसका क्या करवा रहे हैं दोस्तों, सल्फोनेशन करवा रहे हैं, और सल्फोनेशन में SO3 कैसा होता है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल होता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, SO3H, यही होगा, यहां लगाओ यहां लगाओ, वो एक ही बात है। फिर ये क्या कर रहा है दोस्तों, नाइट्रेशन करवा दो कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में। तो जैसे ही आप नाइट्रेशन करवाओगे तो आपको क्या मिलेगा दोस्तों, NO2 positive मिलेगा, यस करो। अब बताओ यहां आएगा कि यहां आएगा, अब आपको पता है यहां तो क्राउडिंग ज्यादा है, कहां पे आएगा दोस्तों, इसके ऑर्थो पोजीशन पे आ जाएगा। तो जैसे ही आपने इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाई तो यहाँ पे OH, यहाँ पे OH, यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों NO2, और यहाँ पे क्या है SO3H, yes करो। फिर ये क्या कर रहा है, डाइल्यूट H2SO4 डाल दो दोस्तों। जैसे ही आपने डाइल्यूट H2SO4 डाला तो आपको पता है दोस्तों डाइल्यूट H2SO4 desulfonation कर देता है, इप्सो ग्रुप रिएक्शन हो गई है, desulfonation SO3 is a good leaving group. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों OH, यहाँ पे भी OH, यहाँ पे क्या आ जाएगा NO2, ये बन गया दोस्तों। देख लो अब क्या दे रखा है, कार्बन आपके पास कितने दे रखे हैं, सिक्स दे रखे हैं, जी हाँ। हाइड्रोजन आपके पास कितने दे रखे हैं, five, one two three four five, five दे रखे हैं। उसके बाद में एन ओ, एन ओ कितने दे रखे हैं, चार, वन टू थ्री फोर, इसका मतलब ये सही है दोस्तों। तो सेकंड का आपका फोर आ जाएगा, सेकंड में आपको फोर किसका दे रखा है दोस्तों, थर्ड, इसका मतलब आपका आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। यस करो, कौन सा हो गया, थर्ड, पता चल गया ना अपने को। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आर, आर की बात करते हैं अब, कौन सा दे रखा है, आर। आर में देखो दोस्त क्या कह रहा है वो, आर में अपने को नाइट्रोबेंजीन दे रखा है। अब नाइट्रोबेंजीन किसके साथ रिएक्शन करेगा? KMnO4 कुछ नहीं कर पाएगा, तो इसका मतलब कौन से के साथ? वाह, जिसकी तलाश थी वो अब मिला है जाके, ठीक है। ये एनसीईआरटी की बेहद ही प्यारी सी रिएक्शन है। क्या दे दिया दोस्तों? अगर अपने को S N plus S C L दे दिया, या फिर क्या दे दिया F E S C L दे दिया, या फिर Z N S C L दे दिया, ये सारे किसमें कन्वर्ट कर देंगे दोस्तों? नाइट्रोबेंजीन को एनिलीन में कन्वर्ट कर देंगे। तो कर दो दोस्तों, जैसे ही आपने इसमें कन्वर्ट किया तो क्या हो जाएगा दोस्तों? एनिलीन बन गई। यस करो। फिर C S three C C S three C O group के साथ रिएक्शन करवा दो। जैसे ही आप इसके साथ रिएक्शन करवाओगे तो protection of N S two group, क्या करा दिया दोस्तों आपने? इसका प्रोटेक्शन करवा दिया। ये बन गया दोस्तों, यहाँ पे एसिटेनिलाइड बन गया। क्या बोलते हैं इसको प्यार से? एसिटेनिलाइड बोला जाता है। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवानी है? कंसंट्रेट H2SO4 के साथ रिएक्शन करवा दो दोस्तों। पहले तो सल्फोनेशन करवाओ इसका और फिर क्या करवाओ? नाइट्रेशन करवाओ। तो पहले अलग अलग दे रखा है देखो दोनों, कंसंट्रेट H2SO4 इसका मतलब SO3 कैसा है? इलेक्ट्रोफाइल है, तो कौन प्रोडक्ट बनाएगा दोस्तों? ऑर्थो या पेरा? ऑर्थो या पेरा? मेजर प्रोडक्ट आपको पता है दोस्तों, SO3 is good bulky group है, बल्कि ग्रुप है, इसका मतलब मेजर प्रोडक्ट कौन सा बनेगा? पेरा वाला बनेगा। अब उसने क्या करवा रहा है दोस्तों? HNO3 करवा रहा है, तो HNO3 के साथ रिएक्शन करवाएंगे दोस्तों। अब इसका नाइट्रेशन होगा, तो जैसे ही अपन नाइट्रेशन करवाएंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों? ये बन जाएगा H, यहाँ पे क्या आ जाएगा CO CH3 और यहाँ पे NO2 आएगा अब इसके पेरा पोजीशन पे। यस करो SO3H। अब आगे देखो क्या दे रखा है। अब कह रहा है कि डाइल्यूट H2SO4 के साथ में हीट कर दो दोस्तों। जैसे ही डाइल्यूट H2SO4 के साथ में हीट करोगे आपको पता है दोस्तों क्या हो जाएगा, एक तो आपका SO3 leaving group के रूप में निकल जाएगा और एक इसका हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। तो जैसे ही आपने दोनों रिएक्शन करवा दी, दोनों प्रोसेस करवाने के बाद में आपने देखा कि यहाँ पे क्या आ जाएगा NO2 और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों OH। यस करो, ये मिल जाएगा दोस्तों। क्या मिल गया आपको? ये मिल गया, ठीक है। तो अब आपको पता है क्या है NH2, sorry यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों NH2। क्यों? क्योंकि एनिलीन था ना, NH2 आ जाएगा, यही तो था अपने NH2। तो क्या देखो क्या मिला अपने को पास C6H, देख लो कितने मिल गए 6, चार इसके पास है, दो इसके पास है। C6H6, N कितने हैं? दो हैं। ऑक्सीजन कितने हैं? NO2 के पास दो हैं। यस करो, ये आपकी रिएक्शन हो गई दोस्तों। कोई दिक्कत कोई परेशानी? चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों? इसका मतलब दूसरा सही है, दूसरा सही है, इसका मतलब सी आंसर सही की ओर जा रहा है। लास्ट प्रोसेस बचा है, वो क्या कहता है दोस्तों देखो तो ये क्या कह रहा है, ये इसके साथ में जो ग्रुप की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, CH3 दे रखा है। कौन सा दे रखा है? CH3 दे रखा है, CH3 है ना, देख लो प्यार से, ठीक है। तो अगर अपने इसकी रिएक्शन इसको यहां कर देते हैं अपन CH3। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं दोस्तों, यही बच गया KMnO4।
अब अपने को पता है दोस्तों, जब भी अपने इसमें KMnO4 minimum one alpha H हो, कितनी भी लॉन्गेस्ट चेन दे रखी हो आपको, ठीक है, जैसे ही आप हीट करोगे तो किसमें चेंज हो जाएगा दोस्तों, सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो जाता है। अब बेसिक मीडियम दे रखा है तो आपको क्या मिल जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा ही नजारा सामने आएगा। यहाँ पे NO2 का NO2 रहेगा, ये किसमें चेंज हो जाएगा, डबल बॉन्ड नेगेटिव में। यस नो, C double bond O negative. यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, अब इसमें H पॉजिटिव दे रखा है, इसका मतलब यहाँ पे H दे दो। अब ये थायोनिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाने की बातें कर रहा है दोस्तों, तो थायोनिल क्लोराइड के साथ जैसे ही आप रिएक्शन करवाओगे तो कौन सी रिएक्शन हो गई दोस्तों, ये रिएक्शन हो जाएगी। यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, Cl में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पे क्या रहेगा NO2, यहाँ पे क्या रहेगा CO और Cl। यस करो। फिर अपन किसके साथ रिएक्शन की बात हो रही है दोस्तों, ये हो गया। उसके बाद में अमोनिया के साथ रिएक्शन करवा दो दोस्तों। जैसे ही अपने अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाएंगे क्या कर देगा दोस्तों, ये इसके ऊपर टक करेगा, Cl को जाना पड़ेगा। जैसे ही अपने Cl को बाहर निकालेंगे क्या किसका फॉर्मेशन हो गया, यहाँ पे अपने को NO2 मिला और यहाँ पे क्या मिल गया दोस्तों, CO और यहाँ पे NS2। देख लो दोस्तों क्या ये मिल रहा है अपने पास, C एक और हो गया तो छह और एक सात C हो गए। हाइड्रोजन कितने हो गए दोस्तों, दो इसके पास है, चार इसके पास है, चार और दो छह। नाइट्रोजन कितने हैं, दो। ऑक्सीजन कितने हैं दोस्तों, एक तो CO वाला और एक NO2 वाला, तो कितने हो गए तीन। इसका मतलब सही दे रखा है। यस नो, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सी आंसर अपना कंफर्म हो गया। यस नो, पहले ही कंफर्म हो गया था। अपने चारों ऑप्शन क्या कर दिए, राइट करके देख लिए, ठीक है, रिएक्शन समझ के देख ली, तो इसका मतलब सही है। इसी कड़ी में आगे बढ़े तो कौन सा सवाल अपने को दे रखा है, थर्टीन नंबर सवाल दोस्तों। ये देखिए नजारा क्या है। अब ये रिएक्शन दे रखी है दोस्तों, क्या दे रखा है अपने को, एक्वस KOH दे रखा है दोस्तों, यही तो दे रखा है। अब अपने को KOH आपने पता है कौन सी रिएक्शन हो गई ये, intramolecular aldol condensation, intramolecular aldol condensation. अब अल्फा एच पार्टिसिपेट करता है दोस्तों। इंट्रामोलेकुलर एल्डोल कंडेंसेशन में अपने को पता है कि फाइव एंड सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन होता है, फाइव एंड सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन होता है मोस्टली। यहां पे देखो अगर ये वाला अल्फा है और ये भी वाला भी क्या है दोस्तों, अल्फा है, ठीक है, कौन सा है भला, अल्फा है, तो ये वाला भी अल्फा है और ये वाला भी अल्फा है, तो कौन सा पार्टिसिपेट करेगा दोस्तों, कौन सा पार्टिसिपेट करेगा? अगर ये पार्टिसिपेट करता है तो one two three four member ring बनेगी, जो पॉसिबल नहीं है, है ना। क्या हो जाएगी, स्ट्रेन ज्यादा हो जाएगी, बॉन्ड एंगल छोटा हो गया। ये पार्टिसिपेट करता है तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, इसका मतलब ये वाला पार्टिसिपेट करेगा, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, कार्बेनाइन का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों। देखते ही देखते अपने पास क्या आ जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा, ये मिल गया अपने डबल बॉन्ड ओ।
ऑक्सीजन ये मिल गया, ठीक है, कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज ये दे रखा है दोस्तों। ये इंट्रामोलिकुलर एल्डोल कंडेंसेशन शो करेगा, ये इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों। जैसे ही इसने इसके ऊपर अटैक कर दिया दोस्तों तो क्या आ जाएगा अपने पास, कुछ ऐसा मिला, यहाँ पे OH आ जाएगा और यहाँ पे कितने मेंबर रिंग बन गई, वन टू थ्री फोर फाइव six, तो करवा दो दोस्तों, सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। यहां से जहां से आपस में अटैच हुआ है, यहीं से तो अटैच हुआ है, यहाँ पे पंखुड़ी लगी हुई है और यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है दोस्तों, यही दे रखा है। अब अपने को पता है दोस्तों H पॉजिटिव दे दो, दे दिया मैंने। अब इसको हीट करवाना है, हीट करवाएंगे तो दोस्तों क्या होगा, डिहाइड्रेशन होगा, और डिहाइड्रेशन होगा तो मेजर प्रोडक्ट आपका कौन सा बनेगा, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। और अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड प्रोडक्ट की अगर अपन बात करेंगे तो ये CO के साथ में जो कॉन्जुगेशन वाला है वो E one C B reaction का पार्ट है। ये कौन सी रिएक्शन है, E one C B reaction, E one C B reaction यानी कि किसके ऊपर अटैक करेगा, उसके ऊपर अटैक करेगा जो मोर एसिडिक हाइड्रोजन है। ये बेस किसके ऊपर अटैक करता है दोस्तों, उसके ऊपर अटैक करता है जो स्ट्रॉन्ग एसिडिक है। एसिडिक कौन सा है, ये वाला एसिडिक है, क्यों, क्योंकि ये कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, तो ये वाला H और ये OH निकला तो क्या बना दोस्तों, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड का फॉर्मेशन हो गया। कौन सा आंसर मिल गया दोस्तों, आंसर अपने को मिल गया ए। यस कनो। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं, कौन सा सवाल अपने को दे रखा है, देखो क्या कह रहा है, the number of hydroxyl group in cube, ठीक है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप की बात हो रही है दोस्तों, H पॉजिटिव और हीट करने के साइन दे रखा है, इसका मतलब देखते ही ये क्या है, डिहाइड्रेशन का काम कर रहा है, कंसंट्रेट H2SO4 है, तो इसने अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पे लौटा दिया। जैसे ही इसके ऊपर लौटाया तो दोस्तों क्या बन जाएगा अपने पास, ये बन गया, दो पंखुड़ियां लगी हुई हैं और यहाँ पे क्या है दोस्तों, डबल बॉन्ड। इसके ऊपर क्या आ जाएगा, एक नन्ही सी जान के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया और मोरियन एटम भी है, ये अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बर्दाश्त नहीं करेगा, क्या निकल जाएगा दोस्तों, वाटर रिलीज हो गया। जैसे ही वाटर रिलीज हुआ तो दोस्तों क्या बन जाएगा अपने पास, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो गया। अब जिस भी रिएक्शन में इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है उसमें क्या हो जाता है दोस्तों, रीअरेंजमेंट हो जाता है। तो करवा दो दोस्तों, जैसे ही रीअरेंजमेंट करवाओगे तो ये पंखुड़ी इधर चली जाएगी, तो क्या बन जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा अपने पास यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा ही बना है ना। अब इसमें से क्या निकाल दो दोस्तों, H निकाल दो, एल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, डबल बॉन्ड था पहले से ही। अब अपने क्या कर रहा है दोस्तों, ये P का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। अब क्या कर रहा है, एक्वस डाइल्यूट KMnO4 दे दिया, इसका मतलब बेयर रीजेंट दे रखा है दोस्तों, ठीक है, पिंकी जैसा होता है, एक्सेस में दे रखा है, थोक में दे रखा है, तो जितने डबल बॉन्ड होंगे वहां पे क्या आ जाएंगे दोस्तों, हाइड्रोक्सिलेशन का काम करता है, सिन एडिशन का काम करता है दोस्तों। तो क्या आ जाएंगे, जैसे ही आप बेयर रीजेंट डालोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, मान लो आपने इधर OH लगा दिया और इधर भी क्या लगा दिया, OH लगा दिया, यस करो, इधर O और H लगा दिया। फिर अगर अपन बात करें तो यहाँ पे भी डबल बॉन्ड दे रखा है, इसको हटाओ, क्या लगा दो, OH, OH। कितने OH आ गए दोस्तों, दो ये आ गए और दो ये आ गए, चार OH आ गए। इसका मतलब आंसर आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, OH पूछा है उसने कितने नंबर ऑफ OH है, चार हैं दोस्तों। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो फोर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्या दे रखा है अपने को, ये कह रहा है कि कौन सी रिएक्शन में नंबर ऑफ प्रोडक्ट की बात हो रही है कि कैसी कितनी रिएक्शन है जिसमें बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो रहा है। देखो बिल्कुल आसान सी रिएक्शन है, ये गाटरमान कोच रिएक्शन है। कोच से याद रख सकते हो कि उसमें सीओ प्रेजेंट होता है। क्या होता है, सीओ प्रेजेंट होता है। ठीक है, क्या दे रखा है दोस्तों, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड, ये एक तरफा मोहब्बत शो करता है सीओ में, यानी कि ऑक्सीजन अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसको देता है और इसके पास क्या रहता है दोस्तों, लोन पेयर। यस कनो, ये H पॉजिटिव दे रखा है, अब Cl को कौन ले जाएगा, AlCl3 ले जाएगा, तो H पॉजिटिव मिला। ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, अब ये इसको दे रहा है और ये किसी और को दे रहा है, बात जमी नहीं दोस्तों। जैसे ही ऑक्सीजन को पता चलता है कि मैं इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा हूं और ये किसी और को दे रहा है, ये एक तरफा मोहब्बत शो कर रहा है, किससे भला, कार्बन से, ठीक है, और ये किसी और से कर रहा है, इसका मतलब ये तो गलत बात हो गई साहब। तो जैसे ही ऑक्सीजन को पता चलता है कि कार्बन ने किसी और को लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन देने की सोच रहा है, वो अपने इलेक्ट्रॉन वापस खींच लेता है। ठीक है, तो क्या बन जाता है दोस्तों, कार्बन, यहाँ पे डबल बॉन्ड, ऑक्सीजन, इसके ऊपर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज। ये अब इलेक्ट्रोफाइल बन गया। अब ये किसके साथ रिएक्शन करेगा दोस्तों, बेंजीन के साथ रिएक्शन करेगा, तो किसका फॉर्मेशन हो गया, लो जी बेंजाल्डिहाइड। कौन सी रिएक्शन है ये, गाटरमान कोच रिएक्शन हो गई। ये देख लो एनसीईआरटी की बहुत ही शानदार सी रिएक्शन है, बीच में से उठाई हुई पार्श्व श्रृंखला यानी कि साइड चेन का क्लोरिनेशन करवाओ और उसके बाद में उसका हाइड्रोलाइसिस करवाओ। ये क्या दे रखा है दोस्तों, OH दे रखा है, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, एक नन्ही सी जान पर क्या आएंगे दोस्तों, दो OH आएंगे, क्या रह सकते हैं, नहीं रह सकते दोस्तों, ये अनस्टेबल हुआ, वाटर निकाल दो दोस्तों, किसका फॉर्मेशन हुआ, बेंजल्डिहाइड का। इसका मतलब ये भी बात सत्य घटना पर आधारित हो गई, ये भी सही वो भी सही। ये क्या दे रखा है दोस्तों, बहुत ही प्यारे सा सवाल है ये, रोजनमुंड रिडक्शन का, पार्शियली रिडक्शन का काम करता है दोस्तों। किसमें चेंज कर देगा, COCl को, ठीक है, H2 PdBSO4 की प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट कर देगा दोस्तों, बेंजल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा। इसका मतलब ये भी सही है, रिएक्शन तो ये भी सही है। ये क्या कर रहा है, आबला का डाबला, डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ये भी क्या करता है दोस्तों, पार्शियल रिडक्शन करता है, साइनाइड को एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देता है, एस्टर को एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देता है। यहां आपको एस्टर दे रखा है, किसमें कन्वर्ट कर देगा दोस्तों, पार्शियली रिडक्शन कर देगा, इसका मतलब एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा और साथ में क्या बन जाएगा, MEOH। ठीक है, तो एल्डिहाइड बनाना, तो बेंजल्डिहाइड पूछा गया कि किसमें बनता है दोस्तों, चारों में बनता है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा आपका, जीरो फोर आंसर आ जाएगा दोस्तों। इंटीजर का सवाल था, बेहद ही प्यारा सा, ठीक है, तो चारों सही हैं।
इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, ये कह रहा है कि ओजोनोलाइसिस करवा दो, तो करवा दो दोस्तों ओजोनोलाइसिस। जैसे ही आपने ओजोनोलाइसिस करवाया तो बेंजीन का जनरली नहीं होता, ठीक है, ओजोनोलाइसिस हाई टेम्परेचर पे होता है। तो जैसे ही अपने को ये बॉन्ड दे रखा है, जैसे ही आपने ओजोनोलाइसिस करवाया तो अपने को क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल गया सी एस थ्री, यहाँ पे C H double bond O, reductive ozonolysis करवाया जा रहा है, C H two C H double bond O, ठीक है, ये आपका क्या बन गया दोस्तों आर। अब कहा गया है कि अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाओ, लो जी करवा दो। अमोनिया के साथ कौन सी रिएक्शन होगी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन होती है दोस्तों, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन होती है। Aliphatic is more reactive than aromatic, ये एरोमेटिक वाला एल्डिहाइड है और ये एलिफेटिक वाला है, एलिफेटिक वाला हो गया ना, बीच में सी एच टू आ गया, तो ये एलिफेटिक है, aliphatic is more reactive than aromatic, ठीक है, क्यों, क्योंकि ये तो बेंजीन के साथ कॉन्जुगेशन कर रहा है, ठीक है, क्या कर रहा है, बेंजीन के साथ कॉन्जुगेशन कर रहा है और ये बेंजीन के साथ कॉन्जुगेशन नहीं कर पा रहा, तो पहले ये इसके साथ रिएक्शन करेगा। तो देखो तो दोस्तों क्या बन जाएगा, यहाँ पे आपके सी एस थ्री बना और यहाँ पे क्या बन गया एल्डिहाइड, और यहाँ पे क्या बन गया सी एच टू और यहाँ पे C H double bond N S, ये बना, ये इमीन है, ये अल्फा हाइड्रोजन रखता है, इसका मतलब टोटोमेरिज्म शो कर सकता है ना, जी हाँ टोटोमेरिज्म शो कर सकता है। यहाँ पे क्या आया सी एस थ्री, यहाँ पे क्या दोस्तों एल्डिहाइड ग्रुप था, यहाँ पे क्या आ जाएगा C H double bond C H और एन एस टू, ये वाला देखो तो जरा गौर से, ये एन एस टू और ये सी ओ, देखकर एक बार फिर मन ललचाया और क्या हो गया, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन एक बार फिर प्रदर्शित की गई, शो की गई, तो इसका मतलब एक बार फिर पानी निकला और क्या बन गया दोस्तों, यहाँ पे सी एस थ्री था, यहाँ पे क्या बना C H double bond nitrogen, yes करो डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, यहाँ पे क्या था दोस्तों C H double bond C H और ये वाला बन गया दोस्तों, देख लो कौन है ये, कौन है ये, देखो सी एच के बाद में ये आ रहा हो, डबल बॉन्ड आ रहा हो, इसका मतलब कौन आया दोस्तों, ये आया कि ये आया, देखो नाइट्रोजन किसके पास है, एक और ये वाला है, ये है, इसका मतलब कौन आया दोस्तों, ये आया। कौन सा आंसर मिल जाएगा, फर्स्ट आंसर मिल गया, यस करो ये मिल जाएगा। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं, कौन सा सवाल दे रखा है अपने को, ये दे रखा है दोस्तों, बेहद ही प्यारा सा सवाल है, ठीक है, किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, एल्कीन की, एल्कीन की इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, क्यूमीन का फॉर्मेशन होगा, तो करवा दो दोस्तों, क्या दे दिया C S three C H double bond C H two, इसके ऊपर एल्कीन सबसे पहले रिएक्शन करेगी, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करता है, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो गया, जिस भी रिएक्शन में इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बने वो क्या है दोस्तों, रीअरेंजमेंट शो करेगा, इलेक्ट्रोफाइल बन गया। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे दोस्तों, बेंजीन के साथ करवाएंगे। बेंजीन कौन सी रिएक्शन देगी, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करेगी। किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, ये बन गया आपके पास आइसोप्रोपाइल बेंजीन। क्या बन गई दोस्तों, आइसोप्रोपाइल बेंजीन, जिसको प्यार से क्या बोलते हैं दोस्तों, कमीनी बोलते हैं, कमीनी मतलब क्यूमीन बोलते हैं, ठीक है, दिल पे मत लेना। क्या बन गई दोस्तों, क्यूमीन बन गई।
अब ये क्यूमीन किसके साथ रिएक्शन करेगी दोस्तों, ऑक्सीजन के साथ। देखो रेडिकल इनिशिएटर दे रखा है, क्या बना देगी दोस्तों, रेडिकल का फॉर्मेशन कर देगी, ठीक है। क्यूमीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड का फॉर्मेशन कर देती है, थ्री डिग्री रेडिकल का फॉर्मेशन, यहाँ पे कार्बन, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ बन गया दोस्तों रेडिकल रेडिकल रेडिकल, ठीक है। Three degree radical more stable है, ड्यू टू कॉन्जुगेशन है, बेंजीन के साथ कॉन्जुगेशन कर रहा है रेडिकल जो बनेगा, तो ये बन गया दोस्तों, इसको अपन क्या बोलेंगे, cumene hydrogen peroxide, hydrogen peroxide. अब अगर इसमें कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर डाल देंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, PHENOL और एसीटोन का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसकी भी बहुत ही प्यारी सी मैकेनिज्म है, आपने पढ़ रखी है। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि रीअरेंजमेंट के कारण PHENOL और एसीटोन का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो अब देखो उसने क्या पूछा है, मात्र यू पूछा है, तो यू अपना क्या है दोस्तों, क्यूमीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, क्यूमीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड है। यस करो, यही बनेगा दोस्तों। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़े तो क्या दे रखा है अपने को, ये सवाल दे रखा है दोस्तों, ये अपने दे रखा है दोस्तों कि इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाओ। PdBSO4 दे रखा है, PdBSO4 दे रखा है, इसका मतलब क्या दे रखा है दोस्तों, या तो कोई ट्रिपल बॉन्ड है, क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है, या फिर बेंजोइल क्लोराइड है, ठीक है, तभी ये PdBSO4 आ सकता है, अदरवाइज PdBSO4 तो नहीं आएगा, ठीक है। फिर उसने कहा है कि ये बन गया, ये बन गया, इसका मतलब क्या है दोस्तों, ये कोई एल्काइन ही हो सकती है, ठीक है। क्यों, क्योंकि एल्डिहाइड अपने को दिखाई नहीं दे रहा कहीं भी। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो मान लो कार्बन ट्रिपल बॉन्ड, यहाँ पे क्या आ गया दोस्तों, H आ गया, क्या आ गया, H आ गया, यही आया है दोस्तों। देखो यहाँ पे कार्बन ट्रिपल बॉन्ड और CH, यही आएगा। C eight, C eight, C eight का मतलब क्या हो गया दोस्तों, देखो सिक्स इसमें टू इसमें एट है। अब इसकी किसके साथ रिएक्शन करवाने की बात हुई दोस्तों, PdBSO4 के साथ रिएक्शन करवाने की, PdBSO4, ठीक है। लिंडलार रीजेंट, जैसे ही आपने रिडक्शन करवाया, पार्शियली रिडक्शन होगा दोस्तों, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, ये बन जाएगा C H double bond C H की टू, ये बन गया। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा रहा है, देखो तो जरा गौर से, HBO रिएक्शन करवा रहा है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन की कहानी शो कर रहा है दोस्तों। जैसे ही आप हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करवाओगे तो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग ओवरऑल वाटर का एडिशन होगा दोस्तों। जैसे ही आप इसका क्या करवाओगे, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग एडिशन करवाओगे तो एंटी कनु मार्कोनिखाऊं, एंटी कनु मार्कोनिखाऊं, यही तो बनेगा दोस्तों, ठीक है। कौन सा बना दोस्तों, सी बन गया आपका, यही तो पूछा गया है। एक्स कौन है, एक्स कौन है दोस्तों, सी है आपका, यस करो। अब उसने वाई भी पूछा है तो वाई की बात कर लेते हैं। ट्रिपल बॉन्ड दे रखा है दोस्तों, इसकी रिएक्शन अपन किसके साथ करवा दें दोस्तों, ये देखो H2, ठीक है, H2SO4 दे रखा है, Hg दे रखा है, ठीक है, ये ट्रिपल बॉन्ड के साथ ही दिया होता है हमेशा। क्या दे रखा है, H2SO4 और यहाँ पे Hg plus दो दे रखा है, ठीक है।
खुर्चोव रिएक्शन है ये, ठीक है। तो देख लो दोस्तों, अगर जैसे ही अपने ये दे रखा है तो इसकी रिएक्शन करवा दो दोस्तों, क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा अपने एक साइड में H आ जाएगा और एक साइड में OH, किसके अकॉर्डिंग, मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग ये मिला। अब ये क्या है दोस्तों, इनोल फॉर्म बनी है, किसमें चेंज कर दो, कीटो फॉर्म में कन्वर्ट कर दोगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा हाल हुआ, यही हुआ। अब वो देखो आगे क्या कर रहे हैं, ये बन गया सी एट एच एट और ओ, यही बना, यही है दोस्तों। अब इसकी एथाइल एमजी के साथ रिएक्शन करवा दो दोस्तों, जैसे ही अपने इसकी रिएक्शन करवाएंगे एथाइल एमजी बी आर और वाटर देंगे तो ये इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों। देखते ही देखते अपने को क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल गया अपने, देखिएगा जरा गौर से, यहाँ पे सी एस थ्री, यहाँ पे ओ एच और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, एथाइल ग्रुप आ गया। अब देखो कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर दे रखा है, दे रखा है ना एच पॉजिटिव और हीट, इसका मतलब क्या होगा, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होगा, रीअरेंजमेंट पॉसिबल है तो होगा, अदरवाइज क्या होगा, एलिमिनेशन ही तो होगा, ई वन रिएक्शन हो गई। जैसे ही दोस्तों इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हुआ, आपने ये बना दिया, देखो तो जरा गौर से, ये बनाया, यहाँ पे सी एस थ्री है और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, कुछ ऐसा ही दे रखा है ना, ये मैंने सही लिख दिया है। यहाँ पे क्या बना दोगे दोस्तों, मेजर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करोगे तो कौन सा एच जा सकता है, ये वाला या फिर ये वाला, मेजर कौन सा होगा, सेटजेफ एल्कीन के अकॉर्डिंग मेजर प्रोडक्ट बनेगा दोस्तों, तो ये आपका मेजर होगा, ठीक है। ये आपका क्या बन गया दोस्तों, वाई। अब देख लो दोस्तों वाई क्या है, यहाँ तो एक्स पूछा गया था, सवाल नंबर 19 में आपसे क्या पूछा गया है, वाई पूछा गया है, ठीक है। देख लो वाई, अब वाई में देख लो दोस्तों कौन सा है, ये है क्या, नहीं है, ये है क्या, नहीं है, ये है क्या, नहीं है, ये है क्या, जी हाँ ये है, जी हाँ ये है, मुख्य उत्पाद पूछा है यानी कि मेजर प्रोडक्ट पूछा है, तो मेजर ये है, माइनर ये है, ठीक है। तो अपने से केवल एक ही बात करनी है, एक कौन सा है दोस्तों, अगर अपने बात करें तो कौन सा है मेजर, मेजर आपका डी है, यस नो, आंसर आ गया। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, ये सवाल दे रखा है, बेहद ही प्यारा सा सवाल है, 2016 में आया हुआ है, ठीक है। देखो दोस्त क्या दे रखा है अपने, फॉर्मेल्डिहाइड एक्सेस में दे रखा है NaOH, इसका मतलब ये कौन सी रिएक्शन है, क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन की कहानी बयां कर रहा है फिलहाल तो, ठीक है। तो देखो क्या दे रखा है दोस्तों, क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन में क्या होगा, इसकी अगर अपन बात करें तो देखो तो जरा गौर से, क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन, ये बेस है, इसके पास अल्फा एच है, इसके पास अल्फा एच नहीं है, तो बेस किसके साथ रिएक्शन करेगा दोस्तों, इसी के साथ रिएक्शन करेगा, अल्फा हाइड्रोजन के ऊपर अटैक करेगा। और मैं यहाँ पे पीएच लिख दूं, ठीक है, बाद में अपन बेंजीन में कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या आ गया, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, यही आया। ये किसके साथ रिएक्शन करेगा, फॉर्मेल्डिहाइड के साथ रिएक्शन करेगा, तो फॉर्मेल्डिहाइड डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, इसके पास पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज, ये इसके ऊपर अटैक करेगा और ये कहानी बयां कर रही है दोस्तों, यही हुआ। देखो तो जरा क्या हो गया, यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन दे रखा है और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, डबल बॉन्ड, यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी एच टू और ओ एच आ जाएगा, यही मिला है। फिर देखो ये कह रहा है कि फॉर्मेल्डिहाइड आपको एक्सेस में दे रखा है, फॉर्मेल्डिहाइड आपको एक्सेस में दे रखा है और बेसिक मीडियम दे रखा है दोस्तों। अब देखो ना तो इसके पास अल्फा हाइड्रोजन ना इसके पास अल्फा हाइड्रोजन, तो ये अब आप कौन शो कराओगे, कैनिजारो रिएक्शन शो कराओगे, क्रॉस क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन, एक का रिडक्शन एक का ऑक्सीडेशन। तो इसका क्या होगा दोस्तों, अब रिडक्शन होगा और इसका क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन। तो ये तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा दोस्तों, इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, यस नो, कार्बोक्सिलेट में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा दोस्तों, रिडक्शन हो जाएगा। और जैसे ही आपने इसका रिडक्शन करवाया है किसमें कन्वर्ट हो गया, पीएच, यहाँ पे सीएच, यहाँ पे क्या आ जाएगा OH, और यहाँ पे क्या दे रखा है दोस्तों, दो पंखुड़ियां दे रखी हैं और यहाँ पे CH2 और OH दे रखा है, ये मिला। अब दूसरा क्या करा है दोस्तों, फॉर्मेल्डिहाइड के साथ एसिडिक मीडियम में रिएक्शन करवानी है। फॉर्मेल्डिहाइड के साथ एसिडिक मीडियम में रिएक्शन करवानी है तो दोस्तों आपको याद होगा धुंधला धुंधला CRBONYL COMPOUND में अपन रिएक्शन पढ़ते हैं कि protection of carbonyl group, protection of carbonyl group कि अपने अगर कार्बोनिल ग्रुप दे रखा है और इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा दें दोस्तों, ये इसके साथ करवा देते हैं इन एसिडिक मीडियम में ग्लाइकोल के साथ, ठीक है। ये दे रखा है एथिलीन ग्लाइकोल, इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाते हैं तो इस ग्रुप का क्या हो जाता है दोस्तों, प्रोटेक्शन हो जाता है, यानी कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन और साइक्लिक किटेल का फॉर्मेशन हो जाता है। साइक्लिक किटेल कीटोनों से करवा रहे हैं तो साइक्लिक किटेल, एल्डिहाइड का करवा रहे हैं तो साइक्लिक एसिटेल, यही तो बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने एल्डिहाइड दे रखा है तो एल्डिहाइड के साथ क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखो यही तो वही तो है, OH OH दे रखा है, इसका मतलब क्या है, एक छोड़कर दे दिया, तो इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, कुछ यही कहानी बयां होगी, यानी कि CH2 double bond oxygen in acidic medium, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट यहां से निकाल रहा हूं दोस्तों, ये H और ये H और ये ऑक्सीजन, ठीक है। जैसे ही अपने इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाई तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा अपने को पीएच, यहाँ पे क्या आ रहा है CH, ठीक है। और यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या आ जाएगा दोस्तों, ये दे रखा है अपने, इसको बेंजीन ही बना लेते हैं, तो बेंजीन आपने बनाई और यहाँ पे कार्बन क्या दे दिया CH, यहाँ पे अपने क्या दे रखा है कार्बन, यहाँ पे इधर CH3 और इधर पे क्या दे रखा है दोस्तों CH3, इधर क्या दे रखा है CH2, ये दे रखा है ना। इधर क्या आ जाएगा दोस्तों ऑक्सीजन, और इधर भी क्या आ जाएगा ऑक्सीजन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा CH2, और ये बन गया। कितने मेंबर रिंग बन गई दोस्तों, one two three four five six, one two three four five six, six member ring का फॉर्मेशन हो जाता है। कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, देख लो, फर्स्ट आंसर मिल जाएगा, दो पंखुड़ी हैं CH के बगल में, यस कनो, कौन सा आंसर मिल गया फर्स्ट। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, ये सवाल अपने को दे रखा है, क्या कह रहा है, टर्सरी ब्यूटाइल बेंजीन के साथ में टर्सरी ब्यूटाइल बेंजीन बनाना है दोस्तों। अब आपको पता है ये स्ट्रॉन्ग बेस दे रखा है इसके साथ में, अब ये बल्कि ग्रुप दे रखा है, जैसे ही आप इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाओगे तो किसके साथ रिएक्शन कर लेगा दोस्तों, ये E2 reaction हो गई, ये इसके अल्फा हाइड्रोजन के ऊपर अटैक करेगा, ये बॉन्ड यहाँ पे और बी भाग गया, इसका मतलब आइसोब्यूटिलीन का फॉर्मेशन हो गया। अब आइसोब्यूटिलीन क्या बेंजीन के साथ रिएक्शन कर पाएगी? मना कर देगी दोस्तों। जिए तो जिए किसके सहारे जिए दोस्तों, रिएक्शन करें तो किसके सहारे रिएक्शन करें, नहीं कर पाएगी वो, ठीक है। इसका मतलब इससे तो नहीं बना सकते। ये A L C L three दे रखा है दोस्तों, ये इसके ऊपर अटैक करेगा तो क्या बन जाएगा दोस्तों, ये बन गया अपने पास पॉजिटिव चार्ज। अब किसी भी रिएक्शन में इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है तो रीअरेंजमेंट पॉसिबल है दोस्तों, ये बन जाएगा। अब ये बेंजीन के साथ रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर देगी दोस्तों, टर्सरी ब्यूटाइल बेंजीन का फॉर्मेशन कर देगी। यस नो, जी हाँ, बना देगी ये तो। इसमें ये H2SO4 दे रखा है दोस्तों, H2SO4 alkene के साथ रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन करती है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, वही कहानी हो गई दोस्तों, बना देगी ये भी। इसकी क्या दे रखा है दोस्तों, BF3 दे रखा है, इसका मतलब क्या दे रखा है, ये इसको एब्जॉर्ब कर लेगा, क्या बन जाएगा दोस्तों, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बना, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, देखो रीअरेंजमेंट हो जाएगा, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, इसका फॉर्मेशन हो गया टर्सरी ब्यूटाइल, ये भी बना देगी टर्सरी ब्यूटाइल बेंजीन। तो कौन बना सकती है दोस्तों, ये बना सकती है बी सी डी, आंसर आ जाएगा आपका। फर्स्ट रिएक्शन करने से मना कर देगी, क्यों, दोनों ही अल्कीन है, कैसे जिए तो जिए किसके सहारे, ठीक है, एच पॉजिटिव दे देते तो भी कर लेती है आपस में। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों ये अपने को सवाल दे रखा है बेहद ही प्यारा सा, देखो तो क्या दे रखा है, कोई टेबल दे रखी है 23, 24, 25, ठीक है। इसमें क्या पूछा गया है दोस्तों कि कौन सा रिएक्शन है, कौन सा क्या है, column first, column second, column third दे रखा है दोस्तों, कॉलम फर्स्ट सेकंड थर्ड दे रखा है, ठीक है। देखो टोलुइन की रिएक्शन करवाइए, किसके साथ करवाएंगे अपन टोलुइन की रिएक्शन, पहले तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं कि निम्नलिखित विकल्पों में से सही संयोजन की कार्बोक्सिलिक एसिड का कौन फॉर्मेशन करेगा दोस्तों, देख लो भलाई, बात कर लेते हैं अपन कौन करेगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही बात करते हैं कि सेकंड, फोर और आर मिलाओ, इसमें से सेकंड, इसमें फोर और इसमें आर मिलाओ, ठीक है। देखो सेकंड कौन है, एसिटोफिनोन। अब एसिटोफिनोन अपने क्या होता है दोस्तों, ये एसिटोफिनोन है। अब इसकी किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हैं दोस्तों, NaOH और CO2 के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं। NaOH तो आपको पता है दोस्तों किसका फॉर्मेशन कर देगा, ये तो एल्डोल कंडेंसेशन का फॉर्मेशन करेगा। CO2 के साथ रिएक्शन, CO2 क्या कर पाएगी दोस्तों, नहीं, COOH का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगी, ठीक है। कहानी इसकी यहीं खत्म होती है। फिर अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, आर, आर क्या है, हैलोफॉर्म रिएक्शन। हैलोफॉर्म रिएक्शन हुई ना जी ना, हैलोफॉर्म रिएक्शन नहीं है, गलत बात। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्या दे रखा है अपने को, ये सेकंड, सेकंड में देखो थर्ड, थर्ड क्या है दोस्तों, बेंजल्डिहाइड। थर्ड का थर्ड और पी मिलाओ, थर्ड का थर्ड और पी मिलाओ, थर्ड में क्या दे रखा है दोस्तों, बेंजल्डिहाइड।
अब इस बेंजल्डिहाइड की रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं दोस्तों, देखो क्या दे रखा है, एनहाइड्राइड। तो करवा के देखो दोस्तों, anhydride C S three C double bond O O और सी ओ और सी एस थ्री दे रखा है दोस्तों। और ये क्या दे रखा है आपको, पोटेशियम एसीटेट दे रखा है। पोटेशियम एसीटेट आपको पता है दोस्तों किसके ऊपर अटैक करेगा, इसके अल्फा हाइड्रोजन के ऊपर अटैक करेगा, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा। और ये कौन सी रिएक्शन है, परकिन रिएक्शन। और परकिन रिएक्शन में किसका फॉर्मेशन होता है दोस्तों, सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो ये इसके ऊपर क्या करेगा दोस्तों, अटैक करेगा। किसके ऊपर, बेंजल्डिहाइड के ऊपर अटैक करेगा। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, ओवरऑल अगर अपन बात करें तो सी एच, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे क्या आ जाएगा C H two C O O C O C double bond O और सी एस थ्री का फॉर्मेशन हो जाएगा। यस नो, जी हाँ। अब इसमें से वाटर रिलीज हो जाएगा। कौन सी रिएक्शन हो गई, एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन हो गई। Condensation reaction C H double bond C H और फिर अपने इसका क्या करवा देंगे दोस्तों, हाइड्रोलाइसिस करवा देंगे। हाइड्रोलाइसिस करवाते ही सिनेमिक एसिड, सीने में है दोस्तों एसिड, सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्या मिला, कार्बोक्सिलिक एसिड। इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों, थर्ड थर्ड और पी आएगा। यस, इससे अपन क्या बना सकते हैं दोस्तों, कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन कर सकते हैं। यस करो। फिर फर्स्ट आई और फर्स्ट और फर्स्ट टोलुइन दे दी दोस्तों, टोलुइन इसके साथ रिएक्शन करने से मना कर देगी। यस करो, अरे हाँ करना नहीं कर पाएगी दोस्तों। उसके बाद में क्या दे रखा है दोस्तों, फोर्थ और थर्ड दे रखा है। फोर्थ PHENOL है, PHENOL इसके साथ रिएक्शन करेगा तो दोस्तों क्या हो जाएगा, किसके साथ है, एनहाइड्राइड के साथ, एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करेगा तो दोस्तों ये इसके प्रोटेक्शन का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि इस OH ग्रुप का प्रोटेक्शन हो जाएगा। क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा दोस्तों, एस्टर का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसका मतलब सेकंड आंसर इसका क्या है, राइट है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, कौन सा दे रखा है, ट्वेंटी थर्ड नंबर सवाल। देखो दोस्तों क्या दे रखा है भला, वही टेबल वापस दे रखी है। ये कह रहा है कि कौन सी फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है। फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की अगर अपन बात करें तो टोलुइन, टोलुइन किसके साथ रिएक्शन करेगा, Br2 के साथ, ठीक है। और कौन सी रिएक्शन होगी दोस्तों, substitution, free radical substitution reaction कौन सी है, आर है दोस्तों, और कोई नहीं देगा फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। आपको पता है अल्फा के ऊपर यानी कि डबल बॉन्ड के ठीक अल्फा पे क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन होना चाहिए, sp3 hydrogen होना चाहिए, वही free radical substitution reaction show कर सकता है। और वो कौन शो करता है, एल्कीन। कौन शो करता है, एल्कीन या फिर एलाइलिक ग्रुप शो करता है, यानी कि बेंजीन के ऊपर लगा हो CH3 CH2 यानी कि कार्बन लगा हो sp3 या फिर डबल बॉन्ड का पड़ोसी हो, ठीक है। तो क्या आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट सेकंड और आर। देख लो फर्स्ट सेकंड और आर किसमें है दोस्तों, बी में है, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो सवाल दे रखा है बेहद ही प्यारा सा।
किसका फॉर्मेशन करना है दोस्तों? बेंजोइक एसिड के सिंथेसिस की बात हो रही है। बेंजोइक एसिड कौन बनाएगा? अभी जो अपने बात की वो कार्बोक्सिलिक एसिड की बात थी, यहाँ बेंजोइक एसिड की बात हो रही है दोस्तों। तो बेंजोइक एसिड के सिंथेसिस की बात हो रही है, तो बेंजोइक एसिड कौन बनाता है दोस्तों? देखो एसिटोफिनोन दे रखा है, एसिटोफिनोन बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन कर सकता है। कैसे? ये हेलोफॉर्म रिएक्शन से। और हेलोफॉर्म रिएक्शन आपको पता है कौन देता है? B R two N basic medium में क्या बन जाएगा दोस्तों? ये आपका बेंजोएट बन जाएगा। इसको H दे देना बाद में, लास्ट में क्या बन जाएगा दोस्तों? बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। और एक इसकी पड़ोसन क्या बन जाएगी? ब्रोमोफॉर्म का फॉर्मेशन हो जाएगा। कौन सी रिएक्शन हो गई? ये हेलोफॉर्म रिएक्शन हो गई। तो मिला दो दोस्तों, किसके साथ? बेंजाइल एसिटोफिनोन इसके साथ, और लास्ट में किसके साथ मिलाओगे? हेलोफॉर्म के साथ। तो देख लो सेकंड फर्स्ट और एस कौन है, सेकंड फर्स्ट और एस कौन है दोस्तों? सेकंड फर्स्ट और एस आपका कौन है? डी है। यस करो, कौन सा आंसर आ जाएगा आपका? डी। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों? ये आपको दे रखा है कि एसएन एस न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है दोस्तों? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बातें हो रही हैं। तो करवा लो दोस्तों, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देगा तो क्यों देगा? देखो फर्स्ट और third S N one reaction show करेगा, फर्स्ट और थर्ड जी हाँ शो करेगा, क्यों नहीं शो करेगा बताओ? उछल कूद करता हुआ बनेगा, क्यों? क्योंकि ये बेंजाइलिक है, मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन है। थर्ड भी क्या है दोस्तों? थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बनेगा, three degree carbocation most stable है, एस एन वन शो करेगा, ठीक है, करेगा ये भी, बहुत बढ़िया। उसके बाद में फर्स्ट और second S N two reaction show करेगी, जी हाँ करती हैं साहब, देख सकते हैं आप, ये भी वन डिग्री है और ये भी क्या है दोस्तों? वन डिग्री है, दोनों ही शो करती हैं। फिर क्या कह रहा है दोस्तों? Fourth compound inversion configuration. Inversion का मतलब कायरल कार्बन, कायरल कार्बन का मतलब कौन है? ये कायरल नहीं है, ये कायरल नहीं है, ये कायरल नहीं है, ये इन्वर्जन बनाएगा दोस्तों। इन्वर्जन यानी कि एस एन टू के अकॉर्डिंग बना सकता है ना प्रोडक्ट, इन्वर्जन और रिटेंशन दोनों बनाता है, इसका मतलब ये भी बात सही है। क्यों? क्योंकि इसके पास कायरल कार्बन है। फिर ये क्या कह रहा है दोस्तों? एस एन वन की रेट ऑफ रिएक्शन की बात हो रही है कि फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ में इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनाओ, लुप्त उठाओ, सबसे ज्यादा कौन सी होगी? ये टू डिग्री कार्बोकैटायन बना है, ठीक है, ये वन डिग्री ही बना है लेकिन बेंजाइलिक है, due to resonance more stable है, ये थ्री डिग्री है लेकिन हाइपर कॉन्जुगेशन है, तो resonance is more effective than hyper conjugation. Four के बाद में फर्स्ट, फर्स्ट के बाद में थर्ड, इसका मतलब ये भी सत्य घटना पर आधारित है, इसका मतलब ए बी सी डी चारों ऑप्शन आ जाएंगे दोस्तों इसके, ठीक है। 26 नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों? ये कह रहा है कि यौगिक कोई P और R जिसका ओजोनोलाइसिस अपने को करवाना है, एक अपने को P दे रखा है और एक R दे रखा है, जिसका ओजोनोलाइसिस करवाएंगे तो Q एंड S का फॉर्मेशन होता है, एक साइड में Q और एक साइड में S, दोनों का मोलिकुलर फॉर्मूला सेम दे रखा है दोस्तों। Q कह रहा है कि कैनिजारो रिएक्शन शो करता है, ठीक है, परंतु हैलोफॉर्म रिएक्शन शो नहीं होती। इसका मतलब उसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, इसीलिए तो वो कैनिजारो शो कर रहा है, और उसके पास C S three C O group भी प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, जबकि एस जो दे रखा है वो हैलोफॉर्म रिएक्शन करता है और कैनिजारो रिएक्शन शो नहीं करेगा। देख लो दोस्तों, अब इसका आपने ओजोनोलाइसिस करवाना है तो करवाओ दोस्तों, फर्स्ट ऑप्शन दे दिया आपको, ओजोनोलाइसिस करवाओ। जैसे ही आप ओजोनोलाइसिस करवाओगे तो किसका फॉर्मेशन हो गया, देखो ये बन गया अपने पास। जैसे ही अपने ओजोनोलाइसिस करवाया तो यहाँ पे सी एस थ्री है, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ फिर क्या लगा दोगे दोस्तों वन टू थ्री, यहाँ एल्डिहाइड ग्रुप आ गया, यही बना। एक तो ये दे दिया। अब देखो क्यों क्या कर रहे हैं, कैनिजारो रिएक्शन शो करता है, देख लो अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, कैनिजारो रिएक्शन शो करता है, इसका मतलब सत्य घटना पर आधारित है। देख सकते हैं सी एट एच एट और ओ है इसके पास, ठीक है। अब इसी में दूसरा देखो, इसका ओजोनोलाइसिस करवाओगे तो दोस्तों क्या बन जाएगा आपका, ये आपका आर एस में कन्वर्ट होगा, तो किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, एसिटोफिनोन का फॉर्मेशन हो गया। और एसिटोफिनोन जो है वो कैनिजारो रिएक्शन शो नहीं करेगा, क्या शो करेगा दोस्तों, ये आपका हैलोफॉर्म रिएक्शन शो करेगा। यस नो यस, देख लो ऐसा हैलोफॉर्म रिएक्शन शो करेगा, बट कैनिजारो नहीं देगा, कैनिजारो नहीं देगा। सही बात हो गई ना, देखो तो इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया। सेकंड की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ओजोनोलाइसिस करवाइए, लुत्फ उठाइए। जैसे ही आप ओजोनोलाइसिस करवाओगे तो यही है सी एस थ्री इसका ही आइसोमर बना है, इसका मतलब ये कैनिजारो रिएक्शन शो करेगा। सेम मोलिकुलर फॉर्मूला मिला के देख लो, इसका अगर अपना ओजोनोलाइसिस करवाएंगे तो देख लो दोस्तों एसिटोफिनोन ही बना, सेम है बात, ठीक है। इसका मतलब फर्स्ट भी आंसर आएगा, सेकंड भी आएगा। क्या ये सी आंसर आएगा, देख लो। जैसे ही आपने इसका ओजोनोलाइसिस करवाया दोस्तों तो क्या मिल गया, जी हाँ, इसका ओजोनोलाइसिस करवा दो दोस्तों तो ये बन गया अपना सी एस थ्री सी, यही तो मिला है। क्या ये कैनिजारो देगा? जी हाँ, कैनिजारो देता है। क्यों? क्योंकि इसके पास भी अल्फा एच नहीं है। जैसे ही आपने इसका ऑक्सीडेशन करवाया तो ये आर होने से मना कर गया, ठीक है, आर तो हो सकता है लेकिन एस नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि इसके पास कितने, क्या बना है इसके पास, ये बना है दोस्तों, देखो गौर से जरा, यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन सी एस थ्री और यहाँ पे भी सी एस थ्री है। नंबर ऑफ कार्बन इसमें ज्यादा हो गए, वो कह रहा है कि एट ही कार्बन होने चाहिए, इसमें six seven eight nine carbon हो गए, इसका मतलब ये आंसर अपना नहीं हो सकता दोस्तों, इसलिए नहीं हो पाया ये आंसर, ठीक है। अब इसका करवाइए दोस्तों, जैसे ही आपने ओजोनोलाइसिस करवाया इसका मतलब सेम यही पाया, लेकिन वो इसका आंसर नहीं हो सकता। जैसे ही आपने इसका ओजोनोलाइसिस करवाया दोस्तों, नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा पाए, ज्यादा पाए तो आंसर में नहीं आया, तो कौन सा आंसर आया, ए और बी आंसर आया। यस नो, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल आ रहा है अपने, देखिएगा दोस्तों क्या दे रखा है अपने को, सवाल नंबर 27।
कोई कंपाउंड दे रखा है बेंजीन की C S three C O S C L के साथ रिएक्शन करवा दी और वो भी दे दिया। देखो ये कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, ये आपकी Gattermann Koch reaction, Gattermann Koch reaction, ठीक है। तो बेंजीन की रिएक्शन करवाओ चुपचाप बिना किसी को बताएं। जैसे ही अपनी इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे तो दोस्तों क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा सी ओ एच सी एल और A L C L three, साथ में क्या दे रखा है, सी यू सी एल दे रखा है दोस्तों। Gattermann Koch, Gattermann Koch aldehyde synthesis reaction हो गई, गाटरमान कोच रिएक्शन, ठीक है। और एक एल्डिहाइड सिंथेसिस रिएक्शन होती है, कौन सी, गाटरमान एल्डिहाइड सिंथेसिस, उसमें एच सी एन होता है दोस्तों। यहाँ कोच रिएक्शन है उसमें सीओ होता है, ठीक है, कोच से याद रखिए सीओ। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं दोस्तों, एल्डिहाइड बन गया, उसकी बाद में उसकी रिएक्शन करवा दी, देख लो एसिटिक एनहाइड्राइड NaOH के साथ, ठीक है, क्या दे दिया, सोडियम एसीटेट के साथ आपने रिएक्शन करवाई। थोड़ी देर पहले ही बात की थी परकीन रिएक्शन की, याद करो, धुंधली धुंधली याद आ रही होगी। इसका मतलब ये वही रिएक्शन है दोस्तों। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, परकीन रिएक्शन का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि परकीन बन गई आपकी। क्या है परकीन रिएक्शन में आपने क्या बनाया था दोस्तों, ये बनाया था आपने सी डबल ओ एच, यानी कि सिनेमिक एसिड। सीने में है एसिड दोस्तों, क्या मिल गया, सिनेमिक एसिड। ये आपका क्या बन गया दोस्तों, सीने में है एसिड, सिनेमिक एसिड बन गया। फिर उसने कहा कि इसको हीट कर दो, ठीक है। देखो किसके साथ रिएक्शन करवानी है दोस्तों, बी are to के साथ रिएक्शन करवानी है, ठीक है। और उसके बाद में इसको हीट कर दो KOH की प्रेजेंस में। तो जैसे ही आप इसकी बी are to के साथ रिएक्शन करवाओगे, क्या करवाओगे, बी are to के साथ रिएक्शन करवाओगे तो क्या पाओगे दोस्तों, सी एच आपको पता है बी are to, और यहाँ पे क्या आ जाएगा बी आर, यहाँ पे सी डब्ल्यू एच आ जाएगा। यस करो। अब इसकी किसके साथ रिएक्शन करवानी है दोस्तों, KOH के साथ रिएक्शन करवानी है। फिर दोबारा KOH के साथ रिएक्शन करवानी है दोस्तों। OH नेगेटिव आपको दे रखा है, क्या काम करेगा दोस्तों, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन का काम करेगा। डीहाइड्रोहेलोजिनेशन का मतलब क्या हो गया दोस्तों, H और Br दोनों जाएंगे दोस्तों, E2 reaction हो गई। किसका फॉर्मेशन हो गया, PHC triple one C, और यहाँ पे क्या आ जाएगा सी डब्ल्यू एच, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है दोस्तों, इसको आपने फिर हीट किया है, देखो, ठीक है, हीट किया KOH, major product is Y, क्या पूछा है Y। अब इसको जैसे ही आप हीट करोगे दोस्तों, वही बेसिक मीडियम में हीट करोगे तो किसका फॉर्मेशन हो गया, PHC triple one C H CO two release कर देगा दोस्तों। ये किसका, किसको रिलीज कर देगा, CO2 को। क्या बन गई दोस्तों, ये आपकी बन गई ट्रिपल बॉन्ड और बेंजीन। ये आपका कौन सा है दोस्तों, किसका फॉर्मेशन हो गया, देखो Y, Y is major product बन गया, ये आपका Y बना है। अब वो क्या कर रहा है कि X की रिएक्शन अगर अपने किसके साथ करवा दें, H2PDC के साथ रिएक्शन करवा दें। अब आपका X कौन सा था दोस्तों, X याद करो, जैसे ही आपने इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाई थी तो आपको X मिला था। X कौन था, सीने में है एसिड, सिनेमिक एसिड।
यस कनो, ये आपका एक्स है। अब इसकी किसके साथ रिएक्शन करवानी है दोस्तों, देखो कहानी क्या बयां कर रही है। अब इसकी इसके साथ रिएक्शन करवानी है दोस्तों, देखिएगा नजारा क्या है। इसकी रिएक्शन अपने को करवानी है दोस्तों पीडीसी के साथ। अब पीडीसी के साथ रिएक्शन अगर जैसे ही अपन करवाएंगे दोस्तों, H2 और पीडीसी क्या काम करेगा दोस्तों, डबल बॉन्ड को रिड्यूस कर देगा और किसमें कन्वर्ट कर देगा, CH2, CH2 और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, COOH। यही मिला दोस्तों। ये अगर अपन बात करें तो अपने किसमें कन्वर्ट हो गया, COOH, CH2PH में कन्वर्ट हो गया। अब वो आगे क्या चाहता है अपने से, देखो ये कह रहा है कि इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा दो, इसकी इसके साथ रिएक्शन करवा दो, S3PO4 के साथ रिएक्शन करवा दो। जैसे ही अपन S3PO4 इसमें डालेंगे दोस्तों तो क्या बन जाएगा अपने, कुछ ऐसा बनेगा। देखो तो नजारा क्या हुआ, जैसे ही अपने S3PO4 H positive डालेंगे तो ये सीधा किसके ऊपर असर डालेगा दोस्तों, इसके ऊपर, और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, अपने यहाँ पे बेंजीन बनानी पड़ेगी। यहाँ पे क्या आ जाएगा, CH2, CH2 और कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, इसके पास पॉजिटिव चार्ज। ये कौन सी रिएक्शन शो कर देगा दोस्तों, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करेगा। और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा आया, यहाँ पे डबल बॉन्ड पाया। यस कनो, ये आपका क्या बन गया दोस्तों, देख लो भले ही क्या पूछा गया है अपने से, ये मेजर प्रोडक्ट ऑफ जेड, ये आपका क्या है दोस्तों, जेड है। यस कनो, इसका कौन सा आंसर आ गया था अपने से, पहले क्या पूछा गया था, वाई। अब इसमें इस सवाल में पूछा गया है वाई, वाई में तो क्या आ गया दोस्तों, सी आंसर आ गया। यस कनो, अब देखिए यहां पे अपने से क्या पूछा गया है दोस्तों, यहां से अपने से पूछा गया है दोस्तों कि जेड कौन है, तो जेड आपका कौन सा आंसर आ गया, फर्स्ट आंसर आ गया। यहां से सी क्या कर दो, गायब कर दो। यस कनो, कौन सा आंसर, ए आंसर आ गया। यस कनो, जी हाँ। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, कौन सा सवाल अपने को दे रखा है, देखो बेहद ही प्यारा सा सवाल है। अब देखिए इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाते हैं। अब अपने गौर से देखिए ये कौन सी रिएक्शन है, हेलोफॉर्म रिएक्शन है दोस्तों। Br2 दे रखा है ना, सोडियम, सोडियम ओ और Br दे रखा है, ठीक है, हाइपोब्रोमाइट दे रखा है, ब्रोमाइट, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इसकी जैसे ही रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका, देखो पहले सवाल पढ़िए, ये क्या कह रहा है कि रिएक्शन एसिटोफिनोन 10 मोल दे रखा है, 10 मोल ये दे रखा है दोस्तों आपको 10 मोल, 10 मोल का क्या है, 100% दे रखा है, ये 60% बनता है, 60% का मतलब ये 6 मोल बनेगा, 10 में से 60% मिला, इसका मतलब 6 मोल मिला। ये कह रहा है कि 50% मिलेगा, तो 50 का मतलब क्या हो गया दोस्तों, 60 का 50 मिलेगा, इसका मतलब कितना मिलेगा, 3 मोल मिलेगा। ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। वो 10 मोल दे रखा था, उसने कहा कि ये 60% मिला तो 10 का 60% कितना हुआ दोस्तों, 6 मोल हुआ। फिर उसने कहा कि इसका 50% मिला, ठीक है, तो कितना हुआ, तीन मोल हुआ। फिर ये कह रहा है कि इसका भी फिफ्टी परसेंट मिलेगा तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, डेढ़ मोल हुआ। फिर ये क्या कह रहा है दोस्तों कि सौ परसेंट मिला। अब सी का सौ परसेंट मिल रहा है तो इसका मतलब कितना हुआ, वन पॉइंट फाइव मोल हो गया दोस्तों, इतना ही मिलेगा जितना था। अब इसकी रिएक्शन तो करवाओ दोस्तों, क्या करवाओगे, अब आपको पता है हैलोफॉर्म रिएक्शन करवाओगे तो बेंजोइक एसिड पाओगे। क्या पाओगे दोस्तों, यहाँ पे सी डबल ओ एच आ जाएगा और एक अपने को क्या मिल जाएगा दोस्तों, ब्रोमोफॉर्म मिल गया। यस कनो, यानी कि सी एच बी आर की थ्री। बात यहाँ की हो रही है। अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाओगे, हीट कर दोगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों, ये बन जाएगा आपका एमाइड। यस कनो, बेंजेमाइड का फॉर्मेशन हो गया। फिर ये क्या कर रहा है, बी are to और के एच दे दिया, Hofmann bromamide reaction, Hofmann bromamide reaction, एक कम कार्बन की एमीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, एनिलीन का फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, देख लो भले। अब एनिलीन की रिएक्शन इसके साथ करवा दो दोस्तों। जैसे, जैसे ही अगर अपन एनिलीन की इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों, जैसे ही अपन इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे तो ट्राई ब्रोमो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्या मिल गया दोस्तों, यहाँ पे एन एस टू, यहाँ पे क्या मिला दोस्तों बी आर, यहाँ पे बी आर और यहाँ पे क्या आ जाएगा बी आर. ट्राई ब्रोमो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो गया। ये क्या मिल गया दोस्तों, ट्राई ब्रोमो। अब इसका मोलिकुलर वेट निकाल लो दोस्तों, कितना आएगा इसका मोलिकुलर वेट की अगर अपन बात करेंगे तो अप्रोक्सीमेट तीन सौ तीस के आसपास आएगा। कितना आएगा, तीन सौ तीस। अब इसमें परसेंटेज यील्ड की बात कर रहा है दोस्तों, कितने की बात कर रहा है, ये मोलिकुलर वेट आपको दे रखा है दोस्तों, इससे निकाल सकते हो आप मजे से, ठीक है। तीन सौ तीस के अप्रोक्सीमेट आएगा, निकाल लीजिएगा। ये परसेंटेज यील्ड की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, परसेंटेज यील्ड। इसका मतलब कितना निकाल लोगे, थ्री थर्टी इंटू वन पॉइंट फाइव, ये निकाल लेना दोस्तों, आंसर आ जाएगा अप्रोक्सीमेट फोर नाइनटी फाइव के आसपास, ठीक है। कितना आएगा, फोर नाइनटी फाइव, कर लोगे मजे से, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ये आपको मैच करना है। क्या करना है दोस्तों, मैच की बात हो रही है तो कर लो दोस्तों। इसकी अगर अपन बात करेंगे तो इसकी रिएक्शन की क्या कह रहा है, पी को इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाओ, एलिमिनेशन करवाओ, ठीक है, तो करिए। तो इसकी रिएक्शन अपने करवाएंगे तो क्या दे रखा है दोस्तों, ये बल्कि बेस दे रखा है, देख सकते हैं आप, बल्कि बेस दे रखा है। तो कहां पे अटैक करेगा दोस्तों, इसके अल्फा पे। सामने वाला भी बल्कि है, इसका मतलब एलिमिनेशन होगा, ये इसके ऊपर अटैक कर देगा दोस्तों, तो ये यहाँ पे और ये भागा, तो कौन सी रिएक्शन हुई दोस्तों, एलिमिनेशन हुई। और एलिमिनेशन हुई तो कौन सा प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हुआ दोस्तों, एक तो आपके पास ये बन गया OH आ जाएगा, और दूसरा अपने पास क्या आ जाएगी दोस्तों, आइसोब्यूटिलीन का फॉर्मेशन हो गया। यानी कि एक तो आपका फर्स्ट आ गया और दूसरा आपका फोर्थ आ गया, यानी कि फर्स्ट एंड फोर्थ आंसर आ जाएगा।
फिर अगर अपन बात करें तो देखो थ्री डिग्री HBr के साथ रिएक्शन करवाने की बात हो रही है तो कौन सी रिएक्शन होगी दोस्तों, SN1 reaction होगी। ETHER थ्री डिग्री या फिर बेंजाइलिक ग्रुप रखता है तो इसका मतलब कौन सी रिएक्शन होगी, SN1। कौन सी रिएक्शन हुई, SN1 के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट मिलेगा दोस्तों। SN1 के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट मिलाओगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, थ्री डिग्री, थ्री डिग्री पे क्या आएगा दोस्तों, Br आएगा, कार्बोकेटाइन मिलेगा और एक अपने को क्या मिल जाएगा, मिथाइल, और इसके साथ में OH। देखो दोस्त कौन है, देखो ये अकेला दे रखा है, इसका मतलब दूसरा आएगा, कौन सा आएगा, दूसरा, और कोई दे रखा है ना जी ना। फिर अगर अपन बात करें तो देखो ये कौन सी रिएक्शन हो गई, फिर एलिमिनेशन देखने को मिला है आपको। एलिमिनेशन भी कौन सी है दोस्तों, E2 reaction है, ये भी E2 reaction ही थी आपकी, ठीक है। ये आपका मेजर प्रोडक्ट हॉफमैन एल्कीन का फॉर्मेशन करता है और ये आपको सेजफ एल्कीन देता अगर कुछ होता तो। अब आपको पता है दोस्तों मात्र यही तो दे रखा है टर्सरी ब्यूटाइल, तो यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, आइसोब्यूटिलीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसका मतलब कौन सा आ जाएगा दोस्तों, फोर्थ आ जाएगा। यस करो। फिर ये क्या दे रखा है दोस्तों, अब ये बेस दे रखा है, ये इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों। ये कौन सी हो गई, विलियमसन ETHER सिंथेसिस रिएक्शन हो गई दोस्तों। कौन सी, विलियमसन ETHER सिंथेसिस रिएक्शन हो गई। ये SN2 की ओर इशारा कर रही है, इसका मतलब बल्कि ये हो सकता है लेकिन ये छोटा होना चाहिए, अगर ये भी बल्कि हुआ तो एलिमिनेशन हो जाएगा। क्या बन जाएगा दोस्तों, ETHER का फॉर्मेशन हो जाएगा। देखो थर्ड, तो इसका मतलब थर्ड, देखो one four two four three, one five दे दिया, वन फोर इसमें दे रखा है, वन टू दे रखा है, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। ये one four two four three, देखो तो यही दे रखा है, तो इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर आ जाएगा, यानी कि बी आंसर आ गया। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की ओर बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, देखो तो जरा थर्टी वन नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, ये अपने को दे रखा है, इसकी रिएक्शन इसके साथ करवाई, इसका मतलब C S three M G B R के साथ रिएक्शन करवा रहा है, इसका मतलब साइक्लोहेक्सेन ही दे रखा होगा इसमें, साइक्लोहेक्सेन यानी कि और कीटोनिक ग्रुप कोई लगा लो, यानी कि साइक्लोहेक्सेनॉन। अब इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाओ C S three M G B R के साथ, जैसे ही अपने C S three M G B R के साथ रिएक्शन करवाई दोस्तों, तो ये इसके ऊपर अटैक करेगा और ये यहाँ पे आ जाएगा। किसका फॉर्मेशन हो गया, एच दे देना इसको, यहाँ पे सी एस थ्री और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, ओ एच, ये आपका क्यू मिल गया। क्या मिल गया दोस्तों, क्यू मिल गया। फिर ये क्या कह रहा है कि कंसंट्रेट S to S C L के साथ रिएक्शन करवा दो। अब एस सी एल ये थ्री डिग्री है, इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, एस एन वन रिएक्शन होगी। एस एन वन के अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे OH को हटाकर इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होगा और उसके बाद में क्या आ जाएगा दोस्तों, Cl, ये आपका S हो गया। अब देखो तो जरा S कोई ऐसा दे रखा है जिसमें ये वाला प्रोडक्ट हो, देखो S दे रखा है, ये भी है, ये है क्या, नहीं हो सकता, ठीक है। तो हटा सावन की घटा, इसको अपने क्यों क्रॉस लगा देते हैं, कहानी खत्म। और कौन सा दे रखा है, कोई है, देखो ये वाला प्रोडक्ट एस, ये वाला दे रखा है, यस करो, देखना गौर से, और किसी में है ऐसा, नहीं है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये आपने क्या बनाया है, OH लगाया है यहाँ पे, इसका मतलब यहाँ पे जो Q आपने बनाया है, Q आपने यहाँ पे OH लगाया दोस्तों, तो Q कोई दे रखा है, नहीं दे रखा। इसमें आपने क्या डाल दिया, H2SO4 डाल दिया। अब कंसंट्रेट H, H2SO4 डाल दो या H3PO4 डाल दो, किसका काम करता है, डिहाइड्रेशन का काम करेगा दोस्तों। तो मेजर प्रोडक्ट आपका क्या बनेगा, मेजर प्रोडक्ट जो आपका बनेगा दोस्तों, तो ये वाली एल्कीन बनेगी, और माइनर प्रोडक्ट जो आपकी बनेगी दोस्तों कौन सी, ये वाली। अब यहाँ मेजर की बात हो रही है, अगले ने लिख के दिया है कि मेजर, ये आपकी दोस्तों क्या बन गई, आर। अब इस आर की रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं, देखो H2 और निकल के साथ जैसे ही आपने रिएक्शन करवाया किसमें चेंज हो गया, वन मिथाइल साइक्लोहेक्सेन में चेंज हो गया। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा दी दोस्तों, Br2 के साथ रिएक्शन करवा दी लाइट की प्रेजेंस में। मेजर प्रोडक्ट आपको क्या बन जाएगा दोस्तों, यही तो मिलेगा, यानी कि Br, ठीक है। थ्री डिग्री के लिए Br की रिएक्टिविटी जो होती है, रिलेटिव रिएक्टिविटी जो होती है वो कितनी होती है दोस्तों, सोलह सौ होती है। रेट ऑफ रिएक्शन कितना होता है, सोलह सौ। टू डिग्री के लिए कितना होता है, बयासी, वन डिग्री के लिए वन नहीं होता है, ठीक है। यानी कि रिएक्टिविटी तो Cl की ज्यादा होती है, लेकिन सेलेक्टिविटी किसकी ज्यादा होती है, Br की ज्यादा होती है, ठीक है। तो यहाँ Br आ जाएगा। देखो Br यहाँ ऐसा कोई है जिसमें Br दे रखा हो दोस्तों, Br देखना गौर से, ये दे रखा है दोस्तों Br, ठीक है। ये कौन सा दे दिया आपको, T फॉर टमाटर, ये दे रखा है दोस्तों। अब T में देखो, अब आगे बढ़ते हैं, अभी कहानी खत्म नहीं हुई। अब इसकी HBr के साथ रिएक्शन करवाइए, किसके साथ, R के साथ। अब देखो इसमें किसके साथ, HBr peroxide दे दिया, केवल HBr ही पेरोक्साइड के साथ काम करता है, क्योंकि इसके बोथ प्रोसेस कैसे होते हैं, एक्सोथर्मिक होते हैं। एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा, यहाँ पे Br आ जाएगा। ये, ये आपका क्या बना है दोस्तों, U बना है, क्या बना है, U। और ये जो आपका बना है दोस्तों, T बना है। अब देखो S तो आपका कौन सा बना था भला, S आपका ये बना था, यस करो, ये आपका S बना है, ये आपका T बना है, ये आपका U बना है, ठीक है। देखो तो जरा कौन कौन सा प्रोडक्ट आपका हो सकता है। ये S है, ये आपका U है। U कौन सा है दोस्तों, ये है, इसका मतलब अपना आंसर A हो सकता है, हो सकता है क्या है। B में अगर अपन बात करें तो B में S कौन है, S की अगर अपन बात करें तो दोस्तों कौन है, वो Cl है, इसका मतलब ये अपना आंसर नहीं हो सकता, हटा सावन की घटा। क्या ये हो सकता है, जी हाँ, U, ये देखो यही तो है, ठीक है। और T की, T की बात करें तो देखो दोस्तों यही है, इसका मतलब C भी आंसर अपना हो सकता है, यस नो, गौर से देख लेना। क्या ये हो सकता है, U अपना कौन सा है दोस्तों, ये नहीं हो सकता, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, A और C दोनों आंसर आ जाएंगे दोस्तों। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ये दे रखा है बेहद ही प्यारा सा सवाल, देखो गौर से। अब इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे, क्या दे रखा है दोस्तों, ये देखो H2, ट्रिपल बॉन्ड पे अटैक करेगा। जैसे ही अपने इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे दोस्तों तो क्या बन जाएगा अपने, गौर से फरमाइएगा। तो यहाँ पे इसके लिए गौर फरमाइएगा, यहाँ पे अपने क्या दे रखा है दोस्तों, कुछ ऐसा दे रखा है। और मार्कोनिकॉफ या एंटी मार्कोनिकॉफ, गौर से देखिए दोस्तों इसको, मैं यहां से डबल बॉन्ड लगा रहा हूं, क्यों? क्योंकि एच हटाएंगे। यहां पे क्या दे दिया सी, यहां पे सी एच टू और यहां पे क्या दे दिया C H double bond oxygen. ये कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस वाला है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इधर खींचेगा, इधर खींचेगा तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी किधर आएगी दोस्तों, इधर आएगी। यस करो। अब इधर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आएगी तो इसका मतलब यहाँ पे H आएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, OH आएगा। सीधी सी बात, नो बकवास। यस करो। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन माइनस वाला है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर आएगी, इधर आएगी तो ये इधर आएगा, इधर आएगा तो इसके ऊपर नेगेटिव आया और उसके ऊपर पॉजिटिव आया। मार्कोनिकॉफ एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग आप चिपका सकते हो, ठीक है। और वैसे भी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग हो गया, वो खींच रहा था उसका काम और आसान हो गया, बेंजीन रिंग की तरफ ही जोड़ना चाह रहा था वो। यस करो। अब इसमें टोटोमेरिज्म करवा दो दोस्तों। जैसे ही आप टोटोमेरिज्म करवाओगे तो क्या पाओगे दोस्तों, ये पालोगे, यानी कि यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और यहाँ पे क्या आ जाएगा C H two, C H two और यहाँ पे C H double bond O. Aldehyde दे रखा है, थोड़ा सा ऊपर लिख दिया है मैंने। अब ये क्या कह रहा है दोस्तों, टोलेन रिएजेंट के साथ रिएक्शन देता है, देता है क्या? जी हाँ देता है, उछल कूद करता हुआ ये एल्डिहाइड दे रखा है, इसका मतलब ये टोलेन रिएजेंट के साथ टेस्ट देगा। जैसे ही आप इसकी इसके साथ रिएक्शन करवाओगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, ओ सी एच थ्री और यहाँ पे क्या डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ पे सी एच टू, यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, सी डबल बॉन्ड ओ और एच, यही आया। यस करो। अब नेगेटिव आएगा, फिर आगे क्या दे रखा है देखो तो जरा, क्लीमेंसन रिडक्शन दे रखा है, क्या दे रखा है, क्लीमेंसन रिडक्शन, क्लीमेंसन रिडक्शन दे रखा है, तो ये क्या कर देगा, zinc amalgam plus H C L, C O group को किसमें कन्वर्ट कर देगा, एल्केन में कन्वर्ट कर देगा दोस्तों। तो जैसे ही क्लीमेंसन रिडक्शन करवाओगे तो दोस्तों ये किसमें कन्वर्ट कर देगा, देखो सीओ ग्रुप को एल्केन में कन्वर्ट कर देगा। यहाँ पे ओ सी एच थ्री, यहाँ पे क्या दे दिया सी एच टू, यहाँ पे सी एच टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों सी डबल ओ एच। नहीं एक और है दोस्तों, क्या है भला, एक कार्बन अपने कम कर दिया है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या आएगा सी एच टू और यहाँ पे सी डबल ओ एच और यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों सी एच टू और यहाँ पे सी डबल ओ एच, यही मिला दोस्तों। देखो तो आगे क्या कह रहा है वो, ये अपने को क्या मिल गया दोस्तों, क्यू मिल गया, क्या मिल गया, क्यू, ठीक है। अब अपने से क्या पूछा गया है दोस्तों, Q R S as major product पूछा गया है दोस्तों, ठीक है। क्या पूछा गया है, मेजर प्रोडक्ट, ठीक है। अब देखो ये बन गया अपने पास, ये तो अपने पास क्या बन गया दोस्तों, क्यू। अब आगे क्या कर रहा है, थायोनिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाओ, लुप्त उठाओ। थायोनिल क्लोराइड के साथ जैसे ही आप रिएक्शन करवाओगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, सी एल आ जाएगा, एस डबल बॉन्ड ओ, यहाँ सी एल, यहाँ सी एल, क्या मिल गया दोस्तों, ये मिल जाएगा अपने।
ये मिला अपने यहाँ पे ओ सी एस थ्री आ जाएगा, यहाँ पे कुछ ऐसा आया एक दो तीन, एक दो तीन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। फिर A L C L three दे रखा है दोस्तों, वो सी एल ले जाएगा, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। ये कौन सी रिएक्शन दे देगा, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो कर देगा। जैसे ही आप इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करवाओगे दोस्तों तो क्या पाओगे, कुछ ऐसा ही जुगाड़ पाओगे। यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और यहाँ पे क्या दे दिया दोस्तों, ओ सी एस थ्री दे रखा है। फिर वो अपने से क्या कह रहा है, फिर ये कह रहा है कि किसके साथ रिएक्शन करवाओ, ये अपना आर मिल गया, यस करो। अब वो कह रहा है कि जिंक अमलगम और एच सी एल डाल दो, तो डाल दो दोस्तों जिंक एच सी एल, ठीक है। और जिंक अमलगम और एच सी एल अगर अपन डालेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, रिडक्शन का काम कर देगा, CARBONYL COMPOUND को किसमें चेंज कर देगा दोस्तों, एल्केन में कन्वर्ट कर देगा। यहाँ पे क्या रहेगा, ओ सी एस थ्री, क्या रहेगा, ओ सी एस थ्री। क्या बन गया दोस्तों, ये आपका एस बन गया। अब देखो कौन कौन है, क्यू देखो क्यू कहाँ है, क्यू की अगर अपन बात करें तो दोस्तों ये रहा क्यू, क्या यही है क्या आपका क्यू, देखो गौर से, क्या यही है क्या क्यू, जी हाँ यही नजर आ रहा है, वन टू थ्री यही है क्यू, यस नो, जी हाँ। आर देखो, आर, आर कहाँ है दोस्तों, आर की अगर अपन बात करें तो सी ओ डबल बॉन्ड ओ, इसका मतलब ये आर भी है, इसका मतलब ए आंसर अपना परफेक्ट आ रहा है। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो देखो क्यू ये नहीं है, ओ एच नहीं है दोस्तों अपने पास। फिर अगर अपन बात करें तो आर देखो कौन सा है, आर इसमें भी दे रखा है। एस कौन सा है दोस्तों, एस ये भी है, इसका मतलब कौन सा आंसर आएगा दोस्तों, ये भी आंसर आएगा, यस करो, क्यों, क्योंकि इसमें आर है और आर कौन सा है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यही है ना। और एस, एस देख लो गौर से, ये भी एस मिल रहा है। इसकी अगर अपन बात करें तो आर कौन सा है दोस्तों, आर ये है, क्या ये एस है, देख लो दोस्तों एस है, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, बी सी डी, तीनों आंसर आ जाएंगे दोस्तों, यस करो। तो कौन सा आंसर आ गया दोस्तों, आंसर की बात करें तो फर्स्ट आ गया, सेकंड नहीं हो सकता अपना आंसर, क्यों, क्योंकि यहाँ पे OH है, OH अपने कहीं भी नहीं लगाया, देख सकते हैं आप, कहीं भी OH नजर नहीं आ रहा, कहीं आ रहा है क्या, नहीं। फिर देखिए बी सी की अगर अपन बात करें तो सी में देखो ये अपना क्या है, आर है, गौर से देख सकते हैं आप, देख लो ये आर है ना, और ये क्या पूछा गया है, एस, ये भी एस है, ठीक है। तो इसका मतलब कौन सा आंसर आया अपना, ए भी आया, सी भी आया। डी आंसर हो सकता है क्या, डी क्या दे रखा है दोस्तों, आर, आर में अपना कौन सा है दोस्तों, ये वाला ग्रुप है, देख सकते हैं आप गौर से। यहाँ पे आर की अगर अपन बात करें तो दोस्तों यहाँ डबल बॉन्ड दे दिया, इसका मतलब ये नहीं हो सकता अपना आर। यहाँ पे एस तो है लेकिन आर नहीं है, इसका मतलब कौन सा आंसर आएगा, ए एंड सी आंसर आएगा, यस करो, देख लीजिएगा, देखने में गड़बड़ मत करिएगा। फिर अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल की ओर बढ़े, 33 नंबर सवाल।
देखो दोस्तों कौन सा एरोमेटिक कंपाउंड मेजर प्रोडक्ट के रूप में बनाता है। अब आपको पता है दोस्तों ये तो इसके अल्फा पे अटैक करेगा, ये भाग जाएगा, इसका मतलब ये तो आंटी बन गई। आंटी आपको पता है रूम टेम्परेचर के ऊपर स्टेबल नहीं होती, ये किसमें कन्वर्ट हो जाती हैं दोस्तों, नॉन एरोमेटिक में कन्वर्ट हो जाती हैं। यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, ये प्रोडक्ट मिलेगा इसमें तो, ठीक है। तो इसका मतलब एरोमेटिक नहीं बना। ये देखिए दोस्तों ये एसिड बेस रिएक्शन होगी, इसके पास मोर एसिडिक हाइड्रोजन है, इसका मतलब ये क्या बनेगा दोस्तों, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, इसके पास नेगेटिव चार्ज, यस एरोमेटिक बना दोस्तों। अल्कोहलिक KOH दे रखा है, पहले इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों, H के ऊपर किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसा मिला, ठीक है। यहाँ पे सी एस थ्री और एक बी आर छोड़ दो, कोई सा भी छोड़ दो। फिर क्या दे रखा है, N A N S two दे रखा है, N A N S two strong, strong base होता है दोस्तों, तो किसका फॉर्मेशन कर देगा, ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन कर देगा, यानी कि प्रोपाइन का फॉर्मेशन कर देगा। प्रोपाइन को आप रेड होठों से लगा लो दोस्तों, एफी ट्यूब किसका फॉर्मेशन कर देगा दोस्तों, मेसिटिलीन का फॉर्मेशन कर देगा, ट्राइमेरिजेशन हो जाएगा, ठीक है। सिमेट्रिकल ट्राईमिथाइल बेंजीन का फॉर्मेशन, जिसको प्यार से मेसिटिलीन बोला जाता है, तो इसका मतलब ये भी तो एरोमेटिक ही है, जी हाँ बेंजीन आ गई, इसका मतलब एरोमेटिक है। ये क्या दे रखा है दोस्तों, Cl2 के साथ जैसे ही रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बन जाएगी, BHC, free radical addition reaction हो जाएगी दोस्तों। यहाँ पे Cl, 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 ठीक है, गैमेक्सिन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ट्रिपल सिक्स भूतों का नंबर बन जाएगा दोस्तों ये। इसका मतलब बेंजीन पहले से थी, अब क्या हो गई, नॉन बेंजीनोइड हो गया ये, इसका मतलब बेंजोइन, बेंजीन नहीं है, गैमेक्सिन, लिंडेन, ठीक है, BHC। तो इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, बी और सी दोनों आंसर आ जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो देखिए दोस्तों सवाल नंबर 34, 34 की अगर अपन बात करें तो अपने को कॉलम मैचिंग का सवाल दे रखा है, लिस्ट मिला दो फर्स्ट और सेकंड, कौन किसके साथ मैच खाएगा। डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड यानी कि अबला का डाबला किसका काम करता है दोस्तों, पार्शियली रिडक्शन का काम करता है। करवा दो दोस्तों, क्या बन जाएगा, सी एच टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एल्डिहाइड में चेंज हो जाएगा, ठीक है। और फिर इसका पार्शियली रिडक्शन करवाएंगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, एक नन्ही सी जान पर दो OH आ जाएंगे, डाइल्यूट HCl दे रखा है ना ये वापस, तो एक कार्बन पर दो OH नहीं खटा सकते दोस्तों, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा भला, ये बन गया सी एच टू, यहाँ पे C H double bond O और ये क्या बन गया C H double bond O. फिर सोडियम बोरोहाइड्राइड इसका क्या कर देगा दोस्तों, रिडक्शन का काम कर देगा, किसमें कन्वर्ट कर देगा दोस्तों, ये बन गया आपका सी एच टू, सी एच टू और ओ एच, ये बन गया सी एच टू और ओ एच। फिर कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर आपको पता है दोस्तों मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन के ऊपर अटैक करेगा, ये निकाल देगा, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और ये क्या काम कर देगा, इस पे अपना lone pair of electron donate कर देगा दोस्तों। किसकी कहानी रच देगा ये, ये बना देगा दोस्तों, दो कार्बन इधर है और एक कार्बन इधर है और ये ऑक्सीजन, ये प्रोडक्ट बना देगा दोस्तों।
देखो फर्स्ट, फर्स्ट किसके साथ मिला है दोस्तों, फर्स्ट की अगर अपन बात करें तो इसके साथ मिला है, यानी कि आर के साथ, ठीक है। तो क्या फर्स्ट आर के साथ ऐसा कोई ऑप्शन दे रखा है? अगर अपन बात करें तो क्या फर्स्ट आर के साथ नहीं है दोस्तों, नहीं है ना, तो इसका मतलब ये अपना आंसर नहीं हो सकता। आगे बढ़ते हैं, फिर अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, इसको हटा सावन की घटा, दूसरा ऑप्शन लेते हैं। दूसरे ऑप्शन की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, क्या दोस्तों दूसरा ऑप्शन दे रखा है अपने को, तभी अपन दूसरे की बात करें, नहीं दे रखा तो हटा सावन की घटा। फिर चौथा ऑप्शन दे रखा है, दूसरे ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात करें दूसरा और चौथा दो ही दे रखे हैं, यानी कि तीसरा और चौथा दे रखा है। कौन सा दे रखा है, तीसरा और चौथा दे रखा है, ठीक है। तो तीसरा और चौथा दे रखा है, इसका मतलब चौथे को ही लो आप, ठीक है। तो पहले चौथे को लेकर कर लेते हैं, अगर मैच खाता है ठीक है, नहीं तो तीसरे की बात करेंगे, दोनों की बात करेंगे। तो यहाँ चौथे आप देखिए किसके साथ, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ आपने जैसे ही रिडक्शन करवाया दोस्तों तो क्या मिल जाएगा, ये मिल गया, ठीक है। किसमें चेंज हो जाएगा, सी एच टू ओ एच में, और ये क्या आ जाएगा दोस्तों, सी एच टू ओ एच में, ठीक है। फिर कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर डाल दिया आपने। जैसे ही आपने कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर डाला तो अभी जैसे पहले में एग्जांपल में बनाया था आपने वैसे ही बनेगा दोस्तों, कहानी यही रहेगी। यहाँ पे ऑक्सीजन आ जाएगा, C H two O H, C H two O H, इसका मतलब आर। देखो किसके साथ मैच खा रहा है दोस्तों, ये आपका मैच खा रहा है, देखो किसके साथ, फोर्थ, फोर्थ के साथ में आपका क्या है दोस्तों, किसके साथ ये बना है ना, अरे यस करो जी हाँ, क्यू बना है, और दूसरा कौन सा बना है, सेकंड में अगर अपन बात करें तो अपने को आर भी मिला है, तो क्यू और आर, ठीक है, ये दो बार लिखा गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक तो क्यू और एक क्या बना है दोस्तों, आर, तो दोनों आंसर आ जाएंगे। तो सही बात बोल रहा है, तो फोर्थ में क्यू और आर बना है, फोर्थ में क्यू और यू, यू बना है कि देखो दोस्तों यू नहीं बना, नहीं बना ना, इसका मतलब कहानी खत्म है यू की, तो क्यू और आर बना है। थर्ड पकड़ो, अब थर्ड में क्या है दोस्तों, थर्ड की अगर अपन बात करें तो थर्ड में देखो KCN इसके ऊपर अटैक करेगा तो ये बन जाएगा दोस्तों, क्या बन गया अपने पास, यहाँ सी एच टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा सी एन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों एस्टर दे रखा है अपने को, ये दे रखा है। अब ये क्या कर रहा है दोस्तों, हाइड्रोलाइसिस करवा दो। जैसे ही अपन हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो आपको पता है सी एन का डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो जाएगा, और इसका हाइड्रोलाइसिस करवा रहे हो तो ये भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। यस करो, किसमें चेंज हो जाएगा, ये भी सी डब्ल्यू एच, ये भी सी डब्ल्यू एच, ठीक है, और ये भी सी डब्ल्यू एच, ये भी सी डब्ल्यू एच, यहाँ पे क्या बन जाएगा दोस्तों सी एच, यहाँ पे क्या आया आपका सी डबल बॉन्ड ओ, और इसको हीट करने की बातें और कर रहा है, इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, यही मिला। फिर ये क्या कह रहा है दोस्तों कि कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में रिएक्शन करवा, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ रिएक्शन करवा दो तो ये इसका रिडक्शन कर देगा। जैसे ही आप इसका रिडक्शन करवाओगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा दोस्तों सी एच टू, यानी कि यहाँ पे आपको क्या दे दी दोस्तों बेंजीन दे दी, यहाँ पे क्या दे रखा है सी एच टू, यहाँ पे भी सी एच टू ओ एच, यहाँ पे सी एच टू और ओ एच। क्या ऐसा कोई ऑप्शन में नजर आ रहा है? जी हाँ, क्यू आ रहा है, तो क्या थर्ड वाला क्यू के साथ मैच खा रहा है, नहीं खा रहा दोस्तों, ये तो एस के साथ मैच खा रहा है, इसका मतलब ये अपना आंसर नहीं हो सकता। कौन सा आंसर आ जाएगा, बी आंसर आ जाएगा। यस कनो। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो कौन सा सवाल अपने को दे रखा है, ये 35 नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों। ये कह रहा है कि कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड C8H10O दे रखा है जो प्लेन पोलराइजर लाइट को रोटेट करता है, इसका मतलब ऑप्टिकली एक्टिव है तभी वो रोटेट कर पा रहा है। फिर ये कह रहा है कि pink colour with neutral FeCl3, और पिंक कलर कौन देता है दोस्तों, PHENOL देता है। PHENOL जो है वो क्या शो करता है दोस्तों, Fe की अगर अपन बात करें, सॉरी PHENOL जो है वो Fe neutral FeCl3 के साथ में कौन सा कलर शो करता है दोस्तों, पिंक कलर, ठीक है, यानी कि पिंक यानी कि वॉयलेट कलर शो करता है दोस्तों, कॉम्प्लेक्स बना देता है, ठीक है। ये PHENOL का टेस्ट भी होता है। इस यौगिक में कुल संभावित समावियों की संख्या, total number of possible isomers की बात हो रही है दोस्तों। तो अपने इसकी डीयू निकालो पहले, तो PHENOL तो होगा ही होगा, फिर इसकी डीयू निकालो दोस्तों, तो क्या आ जाएगा, डीयू निकालने के लिए अपने क्या करेंगे, एट प्लस वन, ठीक है, क्या करेंगे, eight plus one minus ten by two, यही होता है डीयू का फॉर्मूला। ऑक्सीजन के लिए अपन जीरो बटा सन्नाटा लिखते हैं, कुछ नहीं लिखते दोस्तों, यानी कि डीयू का फॉर्मूला क्या है, सी एक्स और एच वाई। ऑक्सीजन के लिए कुछ भी नहीं लिखा जाता, HALOGEN आ रहा है तो उसके लिए प्लस यूज कर देते हैं, और अगर नाइट्रोजन आ रहा है तो उसके लिए माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो ये अपने पास क्या है, number of carbon number of hydrogen, यानी कि क्या आ जाएगा दोस्तों, x plus one minus y by two, कितना आया दोस्तों, नाइन, नाइन माइनस कितना आ जाएगा, फाइव is equal to four, इसका मतलब बेंजीन है, और कोई भी double bond triple bond present नहीं है, इसका मतलब बेंजीन तो दे ही दिया उसने, PHENOL तो होगा ही होगा, ठीक है। इसकी कहानी को साफ कर दें। देखो दोस्त क्या बनाओ, एक तो PHENOL बना दो तभी वो क्या दे सकता है दोस्तों, PHENOL बनाओगे तभी FeCl3 के साथ पिंक कलर शो करेगा, ठीक है। अब वो क्या दे रखा है दोस्तों, कितने कार्बन एंड हाइड्रोजन बच गए, देख सकते हैं, एक ऑक्सीजन बच गया अभी भी, इसके पास दो हाइड्रोजन बच गए, और प्लेन पोलराइज्ड लाइट को रोटेट करता है, इसका मतलब क्या हो सकता है दोस्तों, उसमें कोई भी क्या नहीं हो सकता, डबल बॉन्ड मल्टीपल बॉन्ड नहीं आ सकता। इसका मतलब क्या लगा सकते हो, या तो ETHER बना सकते हो या ALCOHOL बना सकते हो, दो ही बचते हैं आपके पास। ETHER बना दोगे तो वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, इसका मतलब अपन क्या बनाते हैं दोस्तों, ALCOHOL का फॉर्मेशन कर देते हैं। ये सी एस थ्री है, ये देखो ये डी और एल शो करेगा, यस करो। और अगर इसमें आप क्या डाल देते हो दोस्तों, FeCl3 डाल देते हो तो पिंक कलर भी आएगा। इसका मतलब एक तो ये बन गया। अब इसका आइसोमर पॉसिबल कितने हो सकते हैं दोस्तों, ये बन गया। अब आप इसकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं ना, एक PHENOL का PHENOL ही रखना है, PHENOL के साथ छेड़छाड़ नहीं करना दोस्तों। तो यहाँ पे क्या लगा सकते हैं अपन, सी एच, सी एस थ्री और यहाँ पे भी ओ एच लगा सकते हैं। ये तो वैसे भी किरोल का किरोल ही रहेगा, डी और एल शो करेगा। फिर अपन क्या बात कर सकते हैं दोस्तों, ये बात कर सकते हैं कि यहाँ पे अपने क्या दे रखा है दोस्तों, सी एच, यहाँ पे ओ एच और सी एच थ्री, ये भी किरेल है दोस्तों, और यहाँ पे क्या रहेगा ओ एच का ओ एच, इसका मतलब डी और एल, डी और एल कितने हो गए दोस्तों, सिक्स हो गए। इसका मतलब अपना आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, सिक्स आंसर आ जाएगा। यस कनो। नेक्स्ट सवाल की ओर बात करें तो दोस्तों कौन सा दे रखा है अपने पास, यही था दोस्तों कहानी इसकी, ठीक है। तो ये थे दोस्तों अपने JEE Advanced के पेपर Solution की बात, ठीक है, फिफ्थ यूनिट की बात अपने की, ठीक है। पढ़िएगा, पहले थ्योरी क्लियर की, एडवांस को फोड़ के आना है दोस्तों। All the best, good luck, मस्त रहें, स्वस्थ रहें, पढ़ते रहें, ठीक है। All the best, good luck, जय CLC.